चलो यार, हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन के अंदर, जिसमें हम लोग बना रहे थे वीडियो स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन। और हम लोगों ने यहाँ पे तीन वीडियो क्लियर की थी, मतलब कंप्लीट की थी। एंड हम लोगों ने पिछले वीडियो के अंदर एपीआई बनाई थी जहाँ पे हम वीडियोस को अपलोड कर सकें। बट हम, हमें एक जीयूआई चाहिए जहाँ से एक्चुअली हम video upload कर सकें। भाई एपीआई तो बार बार कॉल नहीं करेंगे, तो हमें एक फ्रंट एंड पे एप्लीकेशन बनाना है एंड वहाँ पे एक जीयूआई बनानी है जहाँ हम वीडियो को सेलेक्ट कर सकें और हम वीडियो को आसानी से अपलोड कर सकें। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग वही करते हैं, हम लोग रिएक्ट की हेल्प से react JS का एक एप्लीकेशन बनाएंगे, उसके अंदर ऐड करेंगे Tailwind CSS and then GUI को क्रिएट करेंगे। उसके बाद हम लोग बहुत सारी चीज़ें करेंगे भाई। हम लोग एपीआई कॉल करेंगे अपनी बैकएंड की, और बैकएंड की एपीआई कॉल करने के बाद हम लोग, ऑब्वियस सी बात है, उसको इस एपीआई को इंटीग्रेट करेंगे अपने फ्रंट एंड के साथ और अपलोड करेंगे वीडियोस को। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देखिए बस हम लोग क्या करते हैं यार, हाँ एक चीज़ मैं आपको थोड़ा समझा दूं कि हमें क्या एक इंटरफेस देना है। तो बस आप देखो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सिंपल एक इंटरफेस बनाएंगे कुछ ऐसा, एंड यहाँ पे हम एक बस कह सकते हो अपलोड वीडियोस नाम से एक हेडिंग दे देंगे, एंड then हमारे पास होगी एक सेलेक्ट फाइल फील्ड, बेसिकली हम फाइल सेलेक्ट करेंगे, एंड then हमारे पास यहाँ पे एक अपलोड बटन होगी, अपलोड बटन होगी जहाँ से हम अपलोड कर सकेंगे, इस बटन पे क्लिक करके अपलोड कर सकेंगे वीडियोस को। Then अपना प्रोग्रेस बार वगैरह वो सब चीज़ हैंडल करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एक, एक रिएक्ट का प्रोजेक्ट बनाते हैं वीट की हेल्प से। तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे Vite React and yes simple हम वीट की हेल्प से रिएक्ट प्रोजेक्ट को बना सकते हैं। और तो आप हमेशा इंटरनेट का यूज़ करिए, कोई ज़रूरी नहीं आप हर चीज़ याद रखो यार, ठीक है। सो मुझे रिएक्ट, ये देखिए npm create vite latest, ये वाला हम कॉपी कर लेंगे कमांड और इसी कमांड को चलाएंगे। आप npm से यूज़ कर सकते हो, यार्न से यूज़ कर सकते हो, बन से यूज़ कर सकते हो, डिपेंड आप कौन सा टूल यूज़ करो। हम लोग के सिस्टम में npm installed है तो हम npm use करेंगे। तो हम आएंगे और यस यहाँ पे हम YT projects के अंदर हम टर्मिनल ओपन कर लेंगे अपना। तो क्विक एक्शन पे सर्विसेज में new terminal at this folder, yes पहले के सारे फोल्डर्स बंद कर देंगे। थोड़ा सा फॉन्ट को हम बड़ा कर लेते हैं जैसे आप लोग को भी दिख सके। हाँ, क्रिएट क्लियर कर लेंगे सबसे पहले, then हम यस एंटर कर लेंगे। एंड आप देखोगे ये पूछ रहा है नो रिटर्न हो, ठीक है, क्रिएट बीट, यस मैं कहूँगा यस प्रोसीड करो भाई। एंड प्रोजेक्ट का नाम, तो मैं कहूँगा प्रोजेक्ट का नाम है stream front, front end, stream front end दे दो, dash dash front end. And ये कुछ और चीज़ें पूछ रहा है तो हम कुछ और चीज़ें बता देंगे भाई। जैसे फॉर एग्जांपल ये पूछ रहा है कि आपको फ्रेमवर्क कौन सा यूज़ करना है, वेनिला, व्यू, रिएक्ट, तो मैं रिएक्ट यूज़ करूँगा, ठीक है, एंटर कर लीजिए। ये पूछा है टाइपस्क्रिप्ट यूज़ करना है कि जावास्क्रिप्ट यूज़ करना है, तो मैं कहूँगा अभी के लिए जावास्क्रिप्ट यूज़ कर लेते हैं, सेम टाइपस्क्रिप्ट की तरह ही काम होना है तो हम जावास्क्रिप्ट यूज़ कर लेंगे। Then इसने सारा काम कर दिया। आप देखो यहाँ पे ये कह रहे हैं नाउ अब आप अंदर जाओ अपने प्रोजेक्ट के अंदर, then आप npm install करके लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करो, then npm dev कर लो। तो मैं कहूँगा ठीक है, मैं चलूँगा cd and अपने प्रोजेक्ट के अंदर स्ट्रीम front end and then finally N P M install कर लेंगे। एक काम और करेंगे, हम इसको ओपन कर लेंगे वी एस कोड से, बाकी ये इंस्टॉलेशन यहाँ से हो जाने देते हैं। तो हम अपना वी एस कोड ओपन कर दें एंड यस हम ओपन फोल्डर पे चलते हैं, या फिर काम करते हैं अपना वाई टी प्रोजेक्ट्स के अंदर स्ट्रीम फ्रंट एंड को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। यस here is it, हमारे पास प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा। अब हम टर्मिनल को बंद कर सकते हैं अपना, यस टर्मिनल को बंद कर सकते हैं। यस फाइनली हमारा यहाँ पे प्रोजेक्ट आ चुका है और उसके ज़्यादा, हाँ उससे ज़्यादा हमें कुछ भी करने की आवश्यकता I don't think है। ठीक है, हम्म अब हम टर्मिनल यहाँ ओपन कर सकते हैं कंट्रोल बैकटिक से। यस टर्मिनल हमारा ओपन हो गया। डिपेंडेंसीज भी इंस्टॉल हो चुकी है क्योंकि I think हम लोगों ने टर्मिनल के अंदर ही डिपेंडेंसी इंस्टॉल कर ली थी। ठीक है, टर्मिनल के अंदर ही हम लोगों ने डिपेंडेंसी इंस्टॉल कर ली थी, तो हमें अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। ठीक है, आप देखो नोड नोड मॉड्यूल्स नाम से फोल्डर आ चुका है। अब हम यहाँ पे डायरेक्टली चला सकते हैं अपना project N P M run and sorry N N P M start था शायद, एन पी एम रन डेव। ठीक है, तो इसको क्लियर कर लो, N P M run dev. Yes, तो आपका प्रोजेक्ट 5173 पोर्ट पे चल रहा है। इस पोर्ट को हम इस यूआरएल को कॉपी कर लेंगे एंड चलेंगे अपने ब्राउज़र पे यहाँ पे एंड यस यस आप देख सकते हो आपका प्रोजेक्ट अप एंड रनिंग है। ये हमारा प्रोजेक्ट है। बाकी चीज़ें करते हैं धीरे धीरे, टेंशन मत लो। सबसे फर्स्ट थिंग हम लोग क्या करते हैं, एक्चुअली हम लोग इंस्टॉल करेंगे कुछ लाइब्रेरीज। डिज़ाइनिंग के पर्पज से हम इंस्टॉल करेंगे Tailwind C S S, Tailwind C S S. साथ ही साथ में मैं यहाँ पे फ्लो वाइट यूज़ करूँगा कुछ कंपोनेंट्स के लिए एंड axios यूज़ करूँगा H T T P request backend को भेजने के लिए axios यूज़ करूँगा। उसके बाद और भी चीज़ें करेंगे, और भी टोस्टीफाई वगैरह यूज़ कर सकते हैं, तो टोस्टीफाई वगैरह हम लोग यूज़ कर लेंगे if we want. अगर मैसेज वगैरह देना है तो हम रिएक्ट टोस्टीफाई यूज़ कर लेंगे। आ, अगर आप एक बार सीख जाते हो इन लाइब्रेरीज को कैसे यूज़ करना है तो आप कैसे भी यूज़ करो। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं टेलविंड सी एस एस से। तो हम आ जाएंगे टेलविंड के साइट पे, ये फ्लोवाइट है, ये रही टेलविंड साइट एंड यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। अगर आपको सर्च करना है तो गूगल पे आप टेलविंड सी एस एस सर्च कर सकते हो। यस, गेटिंग स्टार्ट पे क्लिक करिए एंड फाइनली आपको यहाँ पे पूरा प्रोसेस मिल जाएगा। आपको एन पी एम इनिट ये वाला कमांड चलाना है, then initialise करने के लिए कमांड चलाना है, कंटेंट में ये चीज़ अपडेट करनी है, देन फाइनली ये चीज़ इंक्लूड करना है एंड then आप ये चीज़ चला के वॉच कर सकते हो। बाकी इंस्टॉलेशन में फ्रेमवर्क्स भी होंगे, ये इन्होंने ये भी बता रखा होगा कैसे हम बाकी फ्रेमवर्क के साथ काम करेंगे। तो जैसे अगर आप यहाँ पर टाइप करोगे टेलविंड C S S React, React not native, React आपको Tailwind, install Tailwind C S S with React create app, तो आपको यहाँ भी मिल जाएगा। आप सबसे पहले प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट ऑलरेडी हो चुका है एंड आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो, देन अपडेट कर सकते हो, स्टार्ट करके एंड अपना काम कर सकते हो। क्या हमारे पास वीट के साथ भी है कुछ रिएक्ट वीट? तो yes, install Tailwind with Vite, तो आप इन्होंने इसका भी दे रखा है। तो हमारा जो प्रोजेक्ट है एक्चुअली हमारा वीट का ही प्रोजेक्ट है, तो हम वीट वाला यही वाला फॉलोअप करेंगे। हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है एग्जैक्टली एंड हम लोग अब क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे ये, ठीक है, ये कमांड चलाएंगे। So let's come to the code, तो हम अपने कोड में आ जाते हैं। यहाँ पे अभी के लिए टर्मिनल को बंद कर देते हैं, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं एंड हम पेस्ट कर देंगे, इंस्टॉल कर लेंगे Tailwind C S S, post C S S and auto prefixer, enter कर लेंगे तो हमारा तीनों इंस्टॉल हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट अगर हम आते हैं तो हमारे पास इनिशियलाइजेशन करना है, इनिशियलाइज कर लेंगे, इसको कॉपी कर लो, पेस्ट कर लो। यस, हमारे पास Tailwind dot config dot C S J S file आ चुकी है, टेलविंड की कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे ये दोनों कंटेंट अपने कॉन्फ़िग के कंटेंट के अंदर। तो हमने कॉपी कर लिया है, यहाँ पे आएंगे एंड आप देख सकते हो यहाँ पे मैं हल्का जूम कर दूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो slash index dot H T M L है, slash S R C slash star star asterisk asterisk slash asterisk dot J S file ले लिए, टी एस फाइल ले लिए, J S X file and T S X file ले लिए, ठीक है, सेव हो गया। एंड देन फाइनली मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, थीम है, देन एक्सटेंड है, प्लगइन है, ये सब हम यहाँ भी थीम है, एक्सटेंड है, प्लगइन है, ये सब ठीक है हमारे पास भी। Index dot C S S के अंदर ये सी एस एस को हम लोग लगाएंगे, तो index dot C S S को ओपन करिए, कमांड पी, कमांड पी, इसको सेव करो यार, ठीक है, वो सेलेक्टेड था क्या यहाँ पे, हाँ ठीक है, इसको सेव कर लो, सॉरी कुछ गड़बड़ हो रहा है, हाँ ठीक है, सेव कर लिया, कमांड पी एंड सर्च करेंगे यहाँ index dot C S S and बाकी अगर ये सब चीज़ बाय डिफ़ॉल्ट हमें वीट के अंदर मिल चुका है तो हम इसको कंट्रोल हटा देंगे एंड अपना यहाँ पे सी एस एस को पेश कर देंगे, जो कि टेलविंड का बेस है, टेलविंड का कंपोनेंट है, टेलविंड का यूटिलिटीज़ है, ठीक है, ये हमने कर दिया। एंड देन फाइनली हम लोग क्या कर सकते हैं, N P M run dev करके यूज़ कर सकते हैं। सो, अब हम लोग अपना प्रोजेक्ट यहाँ पे रन कर लेंगे, N P M run dev, ठीक है। और अब हम चलेंगे आउटपुट देखेंगे, ठीक है, ये देखिए हमारा टेलविंड सी एस एस इंस्टॉल हो चुका है एंड रन भी हो चुका है, सब चीज़ डन है। बट ये कुछ बॉयलर प्लेट कोड हमें मिला, मिला था, इसको हम हटा लेते हैं। तो हम आ जाएंगे इंडेक्स डॉट या app dot J S X file के अंदर ये कोड है, इस कोड को हम रिमूव करेंगे। यस, हमने रिमूव कर दिया। और यहाँ पे हम लिखेंगे एक डिव एंड एच वन लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पे वेलकम टू file upload या video streaming app, welcome to video streaming application. Yes, आप देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है। देन आप यहाँ पे और भी चीज़ लगा सकते हो, जैसे आप यहाँ पे फॉन्ट देखिए, फॉन्ट स्टाइल्स, ये सारी आप यूज़ कर सकते हो।
ठीक है, वाह। एक चीज़ और बताता हूँ, अगर आपको टेलविंड का इंटेलिजेंस चाहिए तो आप जा करके एक्सटेंशन में और यहाँ पर टेलविंड का एक्सटेंशन इंस्टॉल कर सकते हो। टेलविंड सी एस एस, ये देखिए मैंने इंस्टॉल कर रखा है, तो हमारे पास यहाँ पे इंटेलिजेंस मतलब हमें ये सजेस्ट भी करता रहेगा। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पे लगाना है font text, text four XL, तो इसने सजेस्ट कर दिया और टेक्स्ट हमारा बड़ा हो जाएगा। I think ये हंड्रेड परसेंट पे जूम है, और नहीं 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 नहीं, यस हंड्रेड परसेंट पे जूम है, तो ये फोर एक्सएल है। ज़रा हम लोग टू एक्सएल ट्राई करते हैं, यस छोटा है। Then five XL भी हमारे पास पास है, सो ये रहा five XL. And then I think हम लोग इसको फॉन्ट बोल्ड भी यूज़ कर सकते हैं, extra bold. So in that case आपका ये देखिए फॉन्ट एक्स्ट्रा बोल्ड आ चुका है। और हल्का सा अगर आपको इस टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, टेक्स्ट ग्रे, तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो कुछ ऐसा। सेव कर लो, यस, तो थोड़ा सा ज़्यादा ग्रे हो गया, आप यहाँ पे फिफ्टी यूज़ करो। ओके, सो I think मुझे ब्लैकिश टाइप का रखना है ना, तो आप यहाँ पे कुछ ऐसा रख दो, और हल्का रखना हो तो एट हंड्रेड रख दो, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो टेक्स्ट को, ठीक है, सेवन हंड्रेड रख दो। ऐसे फील्ड्स हमें मिल गई हैं जिसके लिए हम बेसिकली अलग से हमें सी एस एस लिखने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको डार्क, डार्क वगैरह थीम मैनेज करना है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डार्क पे हम इसका जो टेक्स्ट रखना चाह रहे हैं वो हम रखना चाह रहे हैं ग्रे ही हंड्रेड। तो जब आपका डार्क थीम अप्लाई होगा तो ये वाली सी अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। And I think let's see, एक काम और करते हैं, टेलविंड सी एस एस कॉन्फ़िग में चलते हैं और यहाँ पे एक हमारे पास डार्क मोड है और इसको कर देते हैं हम लोग क्लास, क्लास, ठीक है। एंड अब डार्क मोड को एक्टिवेट करने के लिए हमें index dot H T M L में चलना पड़ेगा और यहाँ पे हमें क्लास लिखना पड़ेगा जिसको डार्क, that means अभी डार्क पे चलेगा। ये देखो ग्रे हो गया। हाँ ना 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 ना, बॉडी हमें वाइट करनी है, तो हम एक काम करते हैं, और इसकी बॉडी, बॉडी ही क्या करते हैं, क्लास लगा दो डार्क पे हम लोग बैकग्राउंड बीजी ग्रे 950 यूज़ करेंगे। यस, तो डार्क पे आप देखो हमारा डार्क वाला एच, एच वन का डार्क वाला थीम चल रहा है एंड बॉडी का ये चल रहा है। और अगर हम इसको लाइट कर देते हैं so in that case yes आप देख सकते हो। तो बाय डिफॉल्ट डार्क रखें और इसको हम लोग प्रोग्रामेटिकली भी चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारा काम होता रहेगा। थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है। सो ये हमारा थीम आ चुका है। नाउ हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट हमारा आइडिया ये है कि हम लोग यहाँ पे बनाएंगे वही सिंपल, हमारे पास हेडिंग आ चुकी है। Then file upload के लिए हम यहाँ पे कंपोनेंट बनाएंगे जिसके अंदर हम फाइल को चूज़ कर सकें, then upload कर सकें। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने काम के अंदर। एक चीज़ मैं और देखना चाहूँगा, यहाँ पर app dot C S S के अंदर कुछ लगा हुआ है, यस लगा हुआ है। इसी की हेल्प से I think इसको हटाते हैं ज़रा।
मैंने app dot C S S के अंदर सब चीज़ हटा दिया है, इसीलिए देखो ये हमारा लेफ्ट साइड में चला गया, ठीक है। तो इसको भी मैनेज कर लेंगे हम लोग, मैनेज करना बहुत ईजी है। App dot J S X के अंदर आ जाओ एंड इसी डिफ, डिफ के अंदर हम लोग क्या करते हैं, इसको फ्लेक्स कर देते हैं और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर देते हैं, ठीक है। सेंटर आ गया। एंड then padding हम लोग पैडिंग बाय 9 रख देते हैं। यस, परफेक्ट सेंटर पे रहेगा ये एंड मोबाइल स्क्रीन पे भी ये परफेक्टली काम होगा, ठीक है, ठीक है, परफेक्ट। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने एस आर सी फोल्डर के अंदर एक फोल्डर बना लेते हैं, कंपोनेंट्स या पेजेस या कंपोनेंट्स, आप उस हिसाब से बना लीजिए। मैं कंपोनेंट्स बना ले रहा हूँ। इसके अंदर एक मैं बनाऊंगा video upload dot J S and React functional component export, ठीक है। तो हमारे पास एक कंपोनेंट बन जाएगा ये। इस कंपोनेंट को हम लोग यूज़ कर लेंगे अपने ऐप डॉट जे एस के अंदर। इसके यहाँ पे just video upload, video upload, ठीक है। सो आप देखोगे हमारे पास एंड यस यहाँ पे आ गया होगा। I think कुछ हम लोगों ने लिखा नहीं क्या, एक बार हम लोग यहाँ पे देखते हैं ज़रा टेक्स्ट वाइट करके एंड एक बार रिफ्रेश कर लो। कुछ कह रहा है फाइल पास और analyse content of invalid J J J S, कहाँ पे इनवैलिड लिख रखा हम लोगों ने। ओके, I think कुछ गड़बड़ लिख रखा है क्या। रिटर्न हम लोग डिफ किया क्लास, ठीक है, video upload, ठीक है, इतना तो ठीक है, कहीं पे गड़बड़ हो गया कुछ। एक बार app dot J S X को चेक करो। डिव है, डिव के अंदर file upload है जो कि आ रहा है कंपोनेंट अपलोड से, ठीक है, परफेक्ट तो है। एक बार ठीक है। सो हम लोग क्या करते हैं यार, दोबारा से रन करते हैं, N P M run def. कभी कभी ऐसा हो जाता है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप देखो यहाँ पे प्री एरर आ रही कुछ, ये कह रहा है fail to pass the source for import analysis because the content contain invalid JS syntax. If you are using JSX make sure name the file with dot JSX. Okay, JSX रख देते हैं जरा नाम इसका, JSX।
ठीक है। And here we go, yes आप देख सकते हो यहाँ पे video upload आ चुका है। तो इसको थोड़ा सा हम और साइज करेंगे, हम यहाँ पे फ्लेक्स की डायरेक्शन रखेंगे, फ्लेक्स कॉलम, फ्लेक्स कॉल, तो ये ऊपर नीचे मैनेज हो जाएगा। साथ ही साथ में हम यहाँ पे आइटम सेंटर डालेंगे जिससे ये सेंटर में फिर से आ जाए, item centre, yes perfect. And spaces भी दे देंगे हम, यहाँ मैनेज करेंगे space Y, Y and Y में हम आ, पाँच लो, तो ये मार्जिन I think manage कर लेगा। यस, video upload. अब हम यहाँ पे अपने इस पे काम कर सकते हैं, ठीक है, इस पे काम कर सकते हैं। इस पे काम करने के लिए हम थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं एंड यहाँ पे आते हैं। तो हम लोग यूज़ करेंगे file upload के लिए इनपुट फाइल, ठीक है। उसके लिए आप यहाँ पे भी देख सकते हो अपने टेलविंड में भी, अगर हमारे पास इनपुट वाला इनपुट फाइल देख सकते हो, यहाँ पे इन्होंने इस तरह से बना रखा है, तो ये भी I think हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एक बार ये देखते हैं, कॉपी कर लो और चिपकाओ भाई, हमने चिपका लिया है, ठीक है। बट ये एक और तरीका मैं बताऊंगा आपको। एंड यहाँ पे आते हैं, देखते हैं, यस आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल को हम बहुत आसानी से चूज़ कर सकते हैं, वीडियोस को चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बढ़िया तरीका है। फाइल का यहाँ पे कोई आइकन दे सकते हैं, चूज़ फाइल दे सकते हैं, ठीक है। सो एक काम करते हैं, ये अच्छा तरीका है, तो ये भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग। तो हम लोग ठीक है, फॉर्म है हमारे पास, देन फॉर्म के अंदर इमेज है जो कि I think ये वाली इमेज है हमारे पास अनस्प्लैश की, एंड then हमारे पास लेबल है, चूज़ द प्रोफाइल फोटो, यहाँ पे चूज़ द वीडियो फाइल कर देते हैं हम लोग, choose video file, choose video file I think मुझे दिख नहीं रहा, बट I don't know, ये स्मॉल स्क्रीन पे I think दिखेगा, एक बार ट्राई करते हैं, चलो कोई नहीं, ठीक है। एंड uh, हमारे पास इनपुट फाइल है जिस पे टाइप फाइल लगा हुआ है एंड कुछ क्लासेस लगी हुई है इसको सजाने के लिए, क्लासेस इंपॉर्टेंट है सजाने के लिए। एंड देन लेबल हमारा बंद हो गया, देन फॉर्म हमारा बंद हो गया, ठीक है, कोई इशू नहीं। हम इस, इस वाले यूआरएल को uh, दूसरा रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली आइकन दूसरा सेट कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे इन्होंने रखा ना, तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं फ्लैट आइकन, एंड यहाँ से एक आइकन डाउनलोड कर सकते हैं। हम कहेंगे अपलोड वीडियो, अपलोड वीडियोस, कोई यहाँ से ये देखो, आप इसमें से कोई भी आइकन लेके आ जाओ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको ये यूज़ करना है तो आप इसको डाउनलोड कर लो, पीएनजी डाउनलोड कर लो, फ्री डाउनलोड कर लो, ठीक है, तो ये डाउनलोड हो चुका है और इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे लाते हैं और हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं एसेट्स। एसेट्स ऑलरेडी है हमारे पास, तो हम इसी के अंदर एसेट्स के अंदर पेस्ट कर देंगे, बट आ नहीं रहा है तो हम ड्रैग एंड ड्रॉप का इस्तेमाल करेंगे। Yes, video posting dot P N G. और अब हम लोग इसको यूज़ करेंगे अपने वीडियो फाइल के अंदर। तो इंपोर्ट कर लेते हैं, import video logo from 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 then assets slash हमारे पास क्या था भाई, video dash posting dot P N G. एक बार स्पेलिंग ज़रूर से चेक कर लीजिए एंड then हम इस वीडियो लोगो को यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। Let's see, ठीक है, वीडियो लोगो को डायनेमिकली यूज़ करो कुछ ऐसे, ठीक है, डबल कोट्स हटा दो, सेव कर लो। एंड अब अगर ओपन करके चेक करोगे तो आई थिंक यस, आप देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है, बट ये सर्कुलर है, इन्होंने सर्कुलर बना रखा है तो आप इसको हटा सकते हो। यहाँ करके इन्होंने देखो राउंडेड फुल रखा है, इस राउंडेड फुल को हटा दो क्योंकि हमारी इमेज सर्कुलर में अच्छी नहीं लग रही है। यस, सो हमारे पास यहाँ पे अपलोड फाइल करके एक यहाँ पे लोगो एंड साथ ही साथ में फील्ड भी आ चुकी है। एक चीज़ और करेंगे यार, थोड़ा सा स्पेस हटाते हैं, बढ़ाते हैं, ये जो फाइव है ना इसको नाइन कर देते हैं। हाँ अब ठीक लग रहा है। अब एक बटन बना दें तो बटन भी हम डायरेक्टली यहाँ पे ला सकते हैं, फ्लो बाइट की ऐसा ज़रूरत नहीं, बट अगर आप फ्लो बाइट यूज़ करना चाहते हो तो आप रिएक्ट फ्लो बाइट करके इस फ्लो बाइट को, एक लाइब्रेरी है जिसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, तो अगर if you want to use, ये देखिए ये Flowbite build websites with even faster with the components on top of the C S S Tailwind. तो ये जो लाइब्रेरी है हमें बहुत सारे कंपोनेंट्स प्रोवाइड करती है, तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। इसको यूज़ करने के लिए सिंपली आप यहाँ आओगे, उन्होंने बता रखा है कैसे कैसे आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। साथ ही साथ में रिएक्ट फ्लो बाइट का एक अलग से उन्होंने वेब बना रखा है, वेब एप्लीकेशन या वेब वेबसाइट बना रखी है, ये रही फ्लोबाइट रिएक्ट। तो यहाँ से भी आप स्टार्ट करके देख सकते हो कैसे कैसे हमें यूज़ करना है। ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन सेटअप देखिए, install Tailwind C S S by and then इन्होंने कर रखा है कि भाई पहले आप फ्लो बाइट टेलविंड इंस्टॉल कर लीजिए, मैं कहूँगा ठीक है। फ्लो बाइट रिएक्ट इंस्टॉल कर लीजिए, तो मैं कहूँगा ठीक है इंस्टॉल कर लेते हैं। एंड देन फाइनली आप प्लगइन को ऐड कर दीजिए, ठीक है। सो इसको रिक्वायर कर लीजिए टेलविंड कॉन्फिग के अंदर, तो टेलविंड कॉन्फिग के अंदर रिक्वायर कर लीजिए भाई, रिक्वायर कर लिया मैंने। एंड देन आप कंटेंट में डाल दीजिए फ्लो बाइट डॉट कॉन्टेंट, तो कंटेंट के अंदर आइए एंड एक एरे जो लगा है उसको लगा दीजिए। हम यहाँ पे फ्लो बाइट डॉट कॉन्टेंट को डाल देते हैं, एज अ मेथड कॉल कर लेते हैं, ठीक है। एंड साथ ही साथ में हमारे पास एक प्लगइन में फ्लो बाइट डॉट प्लगइन भी डालना है, तो हम यहाँ पे आ जाते हैं फ्लो बाइट डॉट प्लगइन भी डालें, प्लगइन्स है प्लगइन है, प्लगइन है नॉट प्लगइन्स, तो हम प्लगइन भी डालेंगे। एंड then हम N P M run dev करके इसको स्टार्ट कर लेंगे। यस, स्टार्ट हो चुका है। एंड आप देखोगे तो अभी आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, बट हाँ यहाँ पे देखो हल्का सा जैसे आपने किया ये चेंज हो चुका है, ठीक है, हल्का सा आई थिंक ये चेंज हो गया हमारा ये, तो आई थिंक ये हम लोग की ये चीज़ क्लैश कर रही है क्या। आ जाते हैं वापस एंड हम लोग अपने रिएक्ट में आते हैं एंड then यहाँ पे देखो फाइल, यस, तो कुछ ऐसा हो गया, ऐसा हो गया हमारा। तो आप देख लीजिए आपको कैसे यूज़ करना है मल्टीपल फाइल के लिए, इन्होंने फील्ड्स अलग से बना रखी हैं। हम्म, बाकी थीम वगैरह आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हो, रेफरेंस के लिए आप देख सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए मैं यही छोड़ देता हूँ। अब हम क्या कर सकते हैं, कंपोनेंट्स को यूज़ कर सकते हैं फ्लो बाइट रिएक्ट के। जैसे आप, अगर आपको कार्ड यूज़ करना है तो आप यहाँ पे ये वाला कार्ड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके अंदर आपको रिएक्ट का कंपोनेंट मिल जाएगा, कार्ड है देखिए, देन आपको एच फाइव कार्ड है, ठीक है। सो जैसे मैं यूज़ करके दिखाता हूँ आपको, इन सबको आप बंद कर दो, एक ही फाइल के साथ हम लोग काम करेंगे जो कि है video upload यहाँ पे। बाकी आप इसको बंद कर दो। हम कहेंगे भाई फॉर्म को डायरेक्टली हम नहीं डालेंगे, ठीक है, हम क्या करते हैं इस फॉर्म को अपने कार्ड के अंदर डालेंगे। तो हम यहाँ पे एक कार्ड कंपोनेंट यूज़ कर सकते हैं जो कि आ रहा होगा फ्लो बाइट रिएक्ट से। एंड अगर आपको हेडिंग वगैरह लगानी है तो हेडिंग वगैरह लगा सकते हो, ठीक है। अपलोडिंग या upload videos and then बाकी आप यहाँ पे सेम चीज़ लगा सकते हो। एंड आपको देखने को मिलेगा कि यस, ये देखिए एक बहुत खूबसूरत सा कार्ड बन चुका है, ठीक है, जहाँ पे आप फाइल को चूज़ कर सकते हो एंड अपलोड वीडियोस, यहाँ पे ऑप्शन भी आ रहा है चूज़ द फाइल. अगर आप यहाँ पे कोई फाइल चूज़ कर लेते हो यस, तो आपको फाइल दिख रही है। देन हम यहाँ पे एक बटन बनाएंगे, तो बटन के लिए सेम आप रिएक्ट, यहाँ पे बहुत सारी बटन्स दी गई हैं, उन बटन्स का यूज़ कर सकते हो आप। बहुत सारी बटन्स दी गई हैं, कहाँ गई ये सारी बटन्स आप देख सकते हो, सिंपल बटन, और ग्रुप में रखना है तो बटन डॉट ग्रुप यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज इतनी सारी बटन्स हैं यार, ठीक है। तो नॉर्मल बटन्स तो हमें दिख ही नहीं रहे, हम बटन्स रिएक्ट बटन्स, यस ये रही बटन्स। तो इनमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे डिफॉल्ट यूज़ करना है तो बटन डॉट बटन सिर्फ टैग आप यूज़ करो, कंपोनेंट्स अपने आप से बटन यूज़ हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल फॉर्म के अंदर यहाँ पे हमें बटन बनाना है तो हम यहाँ पे button from react Flowbite React से यूज़ करेंगे बटन को, एंड यहाँ लिखेंगे अपलोड, और ये डिफ़ॉल्ट बटन हमारे पास आ जाएगी। यस, आप देख सकते हो डिफ़ॉल्ट बटन हमारे पास आ गई। बट हम क्या करेंगे, हम इसको नीचे रखेंगे ना, इसको नीचे रखेंगे। सो एक काम करते हैं हम लोग, हम लोग जो फॉर्म ही रखे ना, इस फॉर्म को, पूरे फॉर्म को एक डिफ के अंदर डाल देते हैं, एक डिफ के अंदर डाल देते हैं। एंड हम लोग अपने बटन को भी एक बटन कंटेनर के अंदर डाल देते हैं, एक डिफ के अंदर डाल देते हैं। और अब हमारे पास कार्ड पे हम लोग सी एस एस वगैरह लगा सकते हैं भाई। हाँ, कार्ड पे हम लोग क्लास लगा सकते हैं, फ्लेक्स, फ्लेक्स कॉलम लगा सकते हैं आई थिंक। इससे होगा क्या, कुछ तो होना चाहिए था यार। हम्म, या नीचे जानी चाहिए थी, नीचे तो नहीं जा रही है। तो व्हाट कैन वी डू, हम क्या कर सकते हैं। ओके, सो ये डिव हमारी, ये जो बटन वाली डिव है फॉर्म के साथ आ रही है, तो हम क्या करेंगे, इस डिव को हटाएंगे और इस कार्ड के अंदर लगाएंगे। यस, आप देख सकते हो सेंटर पे आ चुकी है, आ, नीचे आ चुकी है, क्योंकि ये डिव, बटन वाली डिव और हमारी फॉर्म वाली डिव और एच वन, ये सब टॉप से बॉटम को अलाइन हो गए। मैं कहूँगा ठीक है, हम कहेंगे अलाइन आइटम सेंटर कर देते हैं, आइटम सेंटर कर देते हैं, आइटम सेंटर। और आप देखोगे तो आई थिंक आना चाहिए था, बट कोई दिक्कत नहीं। जस्टिफाई कंटेंट सेंटर मारते हैं ज़रा, हाँ एक बार रिफ्रेश कर लो, आना चाहिए था बट आया नहीं। आइटम सेंटर जस्टिफाई ठीक है। हम्म, क्लास टेक्स्ट सेंटर लगा दो यहाँ पे। ज़रा एक बार बॉर्डर चेक करो, बॉर्डर, और यस बॉर्डर हमारा जो है वो कंटेनर जो डिव है हमारा वो ऑलरेडी इसे फुल विड्थ ले रहा है। तो हमें क्या करना होगा, इसके चिल्ड्रन को सेंटर पे डालने के लिए हमें यहाँ पे फ्लेक्स यूज़ करेंगे एंड जस्टिफाई सेंटर यूज़ करेंगे इसके चिल्ड्रन को सेंटर पे डालने के लिए। यस, सो हमारा परफेक्ट जैसा हमें चाहिए था वैसा एक अपलोड कंपोनेंट बन चुका है जहाँ से हम फाइल्स को अपलोड कर सकते हैं। ये थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो आप अपने हिसाब से इसको मैनेज कर लीजिए, बट मेरे लिए तो ठीक है। आप यहाँ फाइल चूज़ करेंगे हम लोग एंड जैसे फाइल चूज़ करेंगे उसके बाद अपलोड क्लिक करके अपलोड कर सकेंगे। सिंपल आ सिंपल है, ठीक है। अगर सेंटर पर रखना चाह रहे हैं तो सेंटर पर भी रख सकते हैं, बट ठीक है हम लोग यहीं पे रखना चाह रहे हैं, रखना चाह रहे हैं, ठीक है। नाउ अब मेन चीज़ काम करते हैं, हम चाहते हैं कि हम फाइल को चूज़ करें और हम इसको अपलोड करें। चलो भाई करते हैं काम, आ जाओ यहाँ पे। तो हम अपने file upload के अंदर यहाँ पे कुछ स्टेट्स मैनेज करने के लिए कुछ वेरिएबल लेंगे। जैसे हम लेंगे एक variable selected file, set selected file is equal to use state, by default इसकी वैल्यू नल होगी। सेलेक्टेड फाइल मतलब अभी सेलेक्ट नहीं है। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे एक Const progress set progress, progress check करने के लिए कि फाइल कितनी अपलोड हुई है, ठीक है। एंड then यहाँ पे स्टेट यूज स्टेट, और बाय डिफॉल्ट ये प्रोग्रेस ज़ीरो परसेंट होगा, ज़ीरो होगा। नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, अपलोडिंग के लिए एक लेंगे कॉन्स्ट uploading, uploading हो रही कि नहीं हो रही है, तो हम कहेंगे ठीक है set uploading, by default upload नहीं हो रहा होगा तो सेट स्टेट में हम लोग फॉल्स रख देंगे। नेक्स्ट हम लोग एक मैसेज के लिए भी रखेंगे, जो मैसेज हमें दिखाना है, message set message and use state by default ये ब्लैंक मैसेज होगा। डिपेंडिंग अपॉन कि आप क्या क्या रखना चाह रहे हो, आप बहुत सारी चीज़ें रख सकते हो, ठीक है। हमने कुछ अपने file upload को मैनेज करने के लिए कुछ हमने वेरिएबल्स ले लिए हैं बाय डिफॉल्ट। अब क्या करेंगे हम, जैसे ही आप अपलोड बटन पे क्लिक करते हो, या फिर हम क्या करेंगे, जैसे ही हम फाइल में चेंजेस करेंगे, हम एक मेथड कॉल करेंगे, यहाँ पे एक फंक्शन बनाएंगे कॉन्स्ट हैंडल फाइल चेंज, ये एक फंक्शन होगा, तो कॉन्स्ट लिखने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्टली आप फंक्शन बना लो। एंड ये एक इवेंट को ला रहा होगा, इवेंट, एंड इस इवेंट में ऑब्वियस बात हमें फॉर्म मिल रहा होगा, क्या नहीं मिल रहा होगा आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, लॉग लगा देंगे हम लोग एंड इवेंट, ठीक है। एंड जैसे ही आप फाइल को चेंज करोगे इनपुट पे, ये देखिए हम यहाँ लगा देंगे ऑन चेंज एंड हम अपना हैंडल फाइल चेंज लगा देंगे। तो जैसे आप चेंज करोगे आपको इवेंट मिलेगा और ये इवेंट में कंसोल डॉट लॉग हो जाएगा। जो भी इवेंट है, इवेंट के अंदर क्या क्या है आप यहाँ से देख सकते हो, मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे आ जाओ, हम्म, फाइल को चेंज करो कुछ भी, यस इवेंट मिल रहा है। इवेंट ये देखिए बहुत सारे इवेंट्स में डेटा मिल रहा होगा, ठीक है। इसके अंदर एक टारगेट है and target event dot target dot value भी एक्सेस कर सकते हो, बट I think हम लोग फाइल्स एक्सेस कर सकते हैं। ये देखो event dot target dot files मुझे कहीं दिखा था अभी, एक्सेस कर सकते हो और ढूंढ लीजिएगा event dot target dot files of zero, एक ही फाइल मैं अभी यहाँ पे रख रहा हूँ, एक्सेस कर रहा हूँ। आप मल्टीपल फाइल भी एक्सेस कर सकते हो। सो लेट्स चेंज, यस आपके पास देखो फाइल का ऑब्जेक्ट आ चुका है, इसके अंदर पूरी इन्फॉर्मेशन है। इसी फाइल को हम लोग डेटा मतलब इसी फाइल को हम भेज देंगे। तो अगर आप वीडियो फाइल को चेक करोगे, सो मैं वीडियो फाइल भी दिखा देता हूँ आपको। वीडियो फाइल कहाँ गई, हम्म, चलो ये वाली फाइल ले लो। यस आप देखो आपका वीडियो फाइल आ चुकी है एंड साइज वगैरह आ गई। साथ ही साथ में यहाँ पे वीडियो का टाइप आ रहा है, इस टाइप से हम लोग वैलिडेट कर सकते हैं, फ्रंट एंड पे ही वैलिडेट कर सकते हैं, बट वैलिडेशन हम लोग बाद में देख लेंगे कैसे करना है। तो हमारे पास फाइल आ जा रही है। नाउ एक हम और यहाँ पे बना लेंगे, हम्म, हम लोग एक और यहाँ पे फंक्शन बना लेंगे, फंक्शन फंक्शन हैंडल फॉर्म, और ये एक्चुअली फॉर्म इवेंट भी ला रहा होगा एक फॉर्म इवेंट, ठीक है। तो जैसे ही आप फॉर्म को सबमिट करोगे, ऑन सबमिट, हमारा फॉर्म ये रहा, तो हम यहाँ पे ऑन सबमिट और हम यहाँ पे हैंडल फॉर्म कॉल कर सकते हैं। तो जैसे ही आपकी ये बटन फॉर्म को सबमिट करेगी, क्योंकि ये बटन फॉर्म के बाहर नहीं है भाई, एक दिक्कत और हो गई, हमारी बटन फॉर्म के बाहर है तो ये सबमिट नहीं कर सकते इस फॉर्म को। तो मैं क्या करूँगा, इस फॉर्म को अपने कार्ड से जस्ट नीचे क्लोज करूँगा और ओपन भी इस वाले टैग को जस्ट कार्ड से जस्ट नीचे, हेडिंग इसी के अंदर रहेगी, ठीक है। तो I think हमारा यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा। यस, एक चीज़ तो गड़बड़ हो गई हमारी। हम्म हम्म ऑब्वियसली बात हमने टैग चेंज कर दिया तो हमारी स्टाइल चेंज हो जाएगी। तो एक काम करते हैं हम लोग, इसको कंट्रोल जेड कर दो, आगे नीचे भी कंट्रोल जेड कर दो, ठीक है। और हम क्या करेंगे, एक काम करते हैं, फॉर्म को हैंडल करने के लिए ऑब्वियसली बात हमें ये सब चीज़ें उसी के अंदर रखना होगा। हम्म, सो बटन को हमें उसी के अंदर बनाना पड़ेगा। अगर फॉर्म कह रहे हैं कि फॉर्म अगर हम चाहते हैं सबमिट हो जाए, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, ये इवेंट अगर हमारे पास एक ही फील्ड है तो हम ये इवेंट क्लिक पे भी कॉल कर सकते हैं, क्लिक पे भी कॉल कर सकते हैं। सो देखो हम यहाँ पे इस बटन पे डायरेक्टली लगा देंगे ऑन क्लिक, क्लिक में हम यहाँ पे हैंडल फॉर्म कॉल कर देंगे, तो ये बटन कॉल हो जाएगी, ठीक है। मैं दिखाता हूँ, console dot log button click, button click, click, save करो, इंस्पेक्ट करके कंसोल ज़रूर से ओपन कर रखो। यस, बटन क्लिक हो रही है, that means यहाँ तक हम पहुँच जा रहे हैं। फॉर्म से हमें कोई मतलब नहीं, क्योंकि हम क्या करेंगे, जैसे ही फॉर्म चेंज होगा हम यहाँ पे सेट सेलेक्टेड फाइल और हम इस फाइल के अंदर अपनी event, event dot target dot files की पहली फाइल यहाँ पे डाल देंगे। तो हमारे पास ऑलरेडी फाइल होगी यहाँ पे, अगर एक्सेस करना चाहें तो हम लॉग कर सकते हैं किसको, console dot log selected file को। तो हमारे पास सेलेक्टेड फाइल ऑलरेडी ऑलरेडी है जो हमें भेजना है। क्या भेजना है, सेलेक्टेड फाइल ऑलरेडी हमारे पास जो भेजना है। Let's see, ठीक है। सो I think कुछ गड़बड़ हो गया। Selected file is not a function, set selected file, set selected file. एक दिक्कत और होगी, अभी दिक्कत होगी, मैं बता रहा हूँ क्यों, क्योंकि हमें सिर्फ वीडियो नहीं लेना होगा, हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और लेनी है, ठीक है। दिखाता हूँ, यस, हमारे पास फाइल आ रही है, कोई कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बट हमें क्या करना है, हमें इमेज के साथ, वीडियो के साथ हमें उसका टाइटल और डिस्क्रिप्शन भी तो लेना है, वीडियो के साथ टाइटल और डिस्क्रिप्शन भी लेना है। तो हम क्या कर सकते हैं, फिर उसके लिए हमें फॉर्म ही रखना पड़ेगा आई थिंक। अगर हम यहाँ पे एक फील्ड बनाएं, इनपुट टाइप में टेक्स्ट रखें, सो आप देखोगे ये हमेशा ऊपर से नीचे इसलिए जा रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे इस पर फ्लेक्स लगा रखा है। तो एक काम करो, इसको हटा दो फ्लेक्स, थोड़ा सा हम इसको सही करते हैं, ठीक है। फ्लेक्स हटा दिया एंड इसको हटा दो। और हम क्या करेंगे, हम हम ये जो इमेज है ना, इन तीनों इमेज को एक डिफ के अंदर डालेंगे और ये डिफ बंद करेंगे जहाँ पे हमारी हमारा ये लेबल आई थिंक बंद हुआ है। और ठीक है, अभी तक सब परफेक्ट चल रहा है। ये कहाँ से आ गया भाई? ठीक है, कोई इशू नहीं, अभी देखते जाओ देखते जाओ। और हम्म इस डिव में लगा देंगे हम लोग फ्लेक्स और अलाइन अलाइन सेंटर, अलाइन क्या था भाई, item center, items item center. Yes, तीनों बटन आ गई। स्पेस अगेन वही हम यूज़ करेंगे जो ऊपर लगा था, स्पेस एक्स में फाइव। हाँ ठीक है, सो आप देख सकते हो आगे स्पेस एक्स फाइव। हाँ, बाकी जस्टिफाई सेंटर भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, जस्टिफाई सेंटर। ठीक है, तो ये आ गया। अब हम यहाँ पे आ, क्योंकि हम ऑलरेडी डिफ के अंदर ये चीज़ लगा चुके हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम अब इनपुट फील्ड बना सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे आएँ, अपने रिएक्ट से कुछ इनपुट फील्ड उठा लें, इनपुट रिएक्ट फाइल इनपुट, ये देखो, तो हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से इनपुट इनपुट बना सकते हैं। तो हम ये वाली डिफ कॉपी करते हैं, ये डिफ या ये डिफ पूरी कॉपी कर लो, ठीक है, और यहाँ पे आप चिपका दो, सॉरी, और लेबल आई थिंक इंपोर्ट कर लो, लेबल टैग इंपोर्ट कर लो भाई, लेबल एंड फाइल इनपुट भी इंपोर्ट करना पड़ेगा, फाइल इनपुट, ठीक है। सो आप देखोगे यहाँ पे आपके पास एक फाइल इनपुट भी आ जाएगा, ठीक है। कहाँ गया भाई फाइल इनपुट? अपलोड फाइल तो ठीक है, एक हमें फाइल इनपुट भी चाहिए, फाइल इनपुट नहीं, नॉर्मल टेक्स्ट इनपुट चाहिए हमें, बार बार फाइल इनपुट क्यों चाहिए? यस, टेक्स्ट इनपुट भी आ चुका, आप देख सकते हो यहाँ पे। एंड यहाँ पे हम लोग आईडी हटा दो, आईडी से कोई लेना नहीं, अभी हम लिखेंगे प्लेस होल्डर, प्लेस होल्डर लिखेंगे एंटर टाइटल, यस देख सकते हो। एंड एक काम करेंगे हम लोग इस फॉर्म पे क्लास लगाएंगे और स्पेस वाई फाइव यूज़ करेंगे, ठीक है। आप चाहो तो सिक्स यूज़ कर सकते हो, सेवन यूज़ कर सकते हो, डिपेंड। सो हम यहाँ पे टाइटल डाल देंगे एंड then चाहो तो इसको हल्का सा इधर कर लो, टाइटल है। देन एक डिस्क्रिप्शन के लिए बना लेते हैं, वीडियो फाइल चूज कर लेते हैं, देन अपलोड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और लेट्स सी, और डिस्क्रिप्शन के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक यहाँ पे बना लेते हैं text area, text area element ये रही, ठीक है। तो एग्जैक्टली इसी को कॉपी कर लो एंड जस्ट आप अपने फाइल के ऊपर चिपका दो। एंड टेक्स्ट एरिया को हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, टेक्स्ट एरिया, बस आ जाओ वापस, फिर से आपको देखने को मिल जाएगा। यस, ये टेक्स्ट एरिया और मैसेज के हम वीडियो डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं। प्लेस होल्डर में यहाँ डाल दो video description, right video description, ठीक है। एंड अगेन लेबल में आप यहाँ पे video description, description, description and ऊपर वाले में आप file upload करिएगा, वीडियो टाइटल डाल दो, वीडियो टाइटल, यस। सो अब हम देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से चीज़ें हमें मिल रही हैं। और बाकी तो मुझे लगता है ठीक है। स्पेस, स्पेस इसके और इसके बीच में स्पेस आना चाहिए था बट आया नहीं, I don't know. Space flex, flex col के हेल्प से मैनेज करेंगे स्पेस। हाँ अब ठीक है, हाँ दैट्स व्हाट वी वांट, यही हमें चाहिए था। तीनों डेटा हमें मिल चुका है। एक बार हम रिफ्रेश करके देख लें। एंड ये मुझे ज़्यादा बढ़िया नहीं लग रहा ऊपर, सो इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। ऐप डीएस के अंदर चलते हैं एंड यहाँ पे जो हेडिंग है ना, ये फाइव को थ्री कर देते हैं। अब तो फिर भी सही लग रहा है। और बोल्ड कुछ ज़्यादा ही हो गया, एक्स्ट्रा बोल्ड की जगह हम यहाँ पे बोल्ड यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। एक बार मैं ट्राई करता हूँ छोटे स्क्रीन पे। टेक्स्ट भी चेंज कर देते हैं, वीडियो स्ट्रीमिंग ऐप डाल देते हैं बस, ठीक है। अब सही है, वीडियो स्ट्रीमिंग ऐप सही है। एंड वापस आ जाते हैं अपने इसमें। आई थिंक स्पेस फिर से ऊपर से नीचे छोटा हो गया, आई डोंट नो ये कैसे हो रहा है भाई। सिक्स है नहीं क्या?
ठीक है, जब मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो ये गड़बड़ कैसे हो जा रहा है? अभी सही हो गया, रिफ्रेश करने पे ऊपर आ जा रहा है। I don't know ये कैसे हो रहा है। I think error कुछ आ जा रही है। एक बार देखते हैं। इनवैलिड क्लास कहीं हमने लगा रखा है, कहीं पे हमने क्लास यूज़ कर रखा है। कंट्रोल एफ करके चेक करो, यस यहाँ पे लगा रखा हमने क्लास, इसको हटा दो। एंड और कहीं है क्या? और तो सही है, मुझे लग रहा है एक क्लास ब्लॉक लगी है, इसको क्लास नेम करना पड़ेगा। हम्म, एक बार रिफ्रेश कर लूँ। हाँ, ये जहाँ जहाँ क्लास लगी है उसको हमें क्लास नेम करना पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे लगी है class, class name, class name, class name, class name, class name. एक बार रिफ्रेश कर लो, अब ठीक है। और रिफ्रेश करने पे भी परफेक्टली चल रहा है। सो ये काम हो गया। अब बस हमें डेटा फेच करना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, डेटा टाइटल वगैरह के लिए हम यहाँ पे अलग से बना सकते हैं, या एक काम कर सकते हैं वीडियो मेटा डेटा कुछ ऐसा ले सकते हैं, कॉन्स्ट वीडियो मेटा या मेटा मेटा सेट मेटा, और यहाँ पे एक यूज स्टेट से हम क्या करेंगे, बना लेंगे टाइटल। बाय डिफ़ॉल्ट ये ब्लैंक होगा टाइटल, एंड डिस्क्रिप्शन भी बाय डिफ़ॉल्ट ब्लैंक होगा। अगर हम चाहते तो हम लोग वीडियो के अंदर ही सेलेक्टेड फाइल भी ले सकते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, ठीक है। अब हम एक काम और करेंगे, आ, हम लोग अपने फॉर्म फॉर्म को ही सबमिट कराएं यार, फॉर्म को ही सबमिट कराएंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। फॉर्म यहाँ पे, फॉर्म पे कोई क्लासेस लगी हुई हैं। फॉर्म कहाँ गया, फॉर्म कहाँ गया, फॉर्म यहाँ पे है, और ये ओपन कहाँ हो रहा है फॉर्म, डिफ यहाँ पे है, ये रही डिफ। देन हमारा वीडियो प्रोफाइल आ गई, ये रहा फॉर्म, ठीक है। इस फॉर्म के अंदर हम एक बटन बनाने की ट्राई करते हैं यहाँ पे, सबमिट की। ठीक तो बन रही है, इसका टाइप सबमिट कर दो एंड इस बटन को हटा दो, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। हाँ, क्या हम फ्लेक्स यूज़ कर सकते हैं इसमें, एंड क्या हम जस्टिफाई सेंटर डाल सकते हैं इसको, ठीक तो है, सही तो है, सबमिट कर देंगे हम। अब हम बस, अब हम हैंडल सबमिट कर रहे हैं तो आई थिंक ये कॉल हो रहा होगा क्योंकि ऑलरेडी हम फॉर्म पे लगा चुके हैं। तो एक काम करो, फॉर्म पे यहाँ पे नो वैलिडेट पे लगा दो, I don't want to validate, ठीक है।
ठीक है, फॉर्म सबमिट हो रहा है हमारा। यस, हमारा यहाँ फॉर्म सबमिट हो रहा है। फॉर्म सबमिट हो रहा है तो हम क्या करेंगे, हम ई डॉट या जो इवेंट हमें मिल रहा है यहाँ पे, हाँ फॉर्म इवेंट, हम form event dot prevent default use करके डिफ़ॉल्ट बिहेवियर इसका ऑफ कर देंगे। यस, तो अब ये सबमिट नहीं होगा, मैं मतलब अपने आप से सबमिट नहीं होगा, हमें प्रोग्रामेटिकली सबमिट करना पड़ेगा। बहुत बढ़िया चीज़ है। ठीक है, एक चीज़ हमें और करना पड़ेगा, हाँ ये जो हैंडल चेंज है ना, इस हैंडल चेंज से हमें आ, एक काम और करना पड़ेगा। लेट मी do the, यहाँ पे नेम एक फील्ड ले लेते हैं, नेम ये है टाइटल, और टेक्स्ट एरिया का नाम रख देते हैं, और डिस्क्रिप्शन या डीएससी रख देते हैं, डिस्क्रिप्शन रख दो, डिस्क्रिप्शन रख देते हैं, एंड फाइल का भी एक नाम रख देते हैं, फाइल। ठीक है, एंड इस इवेंट को प्रिंट करते हैं। डायरेक्टली हम यहाँ से भी वैल्यू निकाल सकते हैं, ऑन चेंज लगाने की ज़रूरत ही नहीं है सबमिट पे। सो, मैं यहाँ पे लॉग कर दूँ, console dot log form event, और लेट्स सी, कुछ लिखा, कुछ लिखा, कुछ फाइल को सबमिट किया। यस, हमारे पास आ चुका है सिंथेटिक वेज इवेंट। और हम यहाँ पे आप देखो और टारगेट एक्सेस कर सकते हैं क्या, ठीक है, टाइप आ रहा है, ठीक है, ये सब तो ठीक। टारगेट आ चुका है, टारगेट में आप देखो इनपुट है, देन टेक्स्ट एरिया है, मतलब सारी चीज़ें आ रही हैं हमारे पास। देखो टारगेट में इनपुट है, टेक्स्ट एरिया है, देन हमारे पास एक और इनपुट फील्ड वाली वही फाइल वाली इनपुट है, देन बटन है हमारी। ठीक है, तो क्या हम टारगेट को एक्सेस कर सकते हैं? आप देखोगे यहाँ पे सबमिट, मैंने दोबारा सबमिट किया, यस आप देखो फॉर्म सबमिट हो गया, फॉर्म हमारे पास मिल रहा है। एंड फॉर्म के अंदर ऑब्वियसली बात हमारे पास सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी। हमारे पास पहले डिफ के अंदर आई थिंक ये लेवल है, एंड देन हमारे पास टेक्स्ट एरिया भी, टेक्स्ट फील्ड होगा कहीं पे। यस, ये the input text area, text field वाला है, एंड इसके अंदर टेक्स्ट एरिया है। ओके, सो इसमें हमने नेम वगैरह भी दे रखा है, आई थिंक आप देखो क्लास मैंने दे रखा है टेक्स्ट एरिया का, नेम डिस्क्रिप्शन दे रखा है। तो क्या हम नेम वाइज डेटा फेच कर सकते हैं? डॉट डॉट टाइटल देखते हैं ज़रा। यस, इनपुट फील्ड आ चुका है। देन डॉट क्या हम वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं? यस, आप देख सकते हो इसकी वैल्यू हमने बहुत आसानी से एक्सेस कर ली। और अगर हमें यहाँ पे सॉरी अगर हमें टेक्स्ट एरिया की वैल्यू एक्सेस करनी हुई तो हम यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डॉट वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं। Let's see, yes, एक बार मैं दिखाता हूँ। This is title and this is description. Yes, this title, this is description. तो दोनों वैल्यू हम एक्सेस कर सक कर हम लोगों ने कर लिया। अब चाहो तो हम यहाँ पे अपने ऑब्जेक्ट को चेंज कर सकते हैं। If you want तो हम इन ऑब्जेक्ट्स को चेंज कर सकते हैं। किन ऑब्जेक्ट्स को? मेटा मेटा को चेंज कर सकते हैं। कैसे? देखो हम यहाँ पे आके सेट मेटा, क्या था भाई, सेट मेटा था ना, सेट मेटा कॉल करके एक नया ऑब्जेक्ट पास कर सकते हैं। उसके अंदर टाइटल में हम टाइटल की वैल्यू पास करते हैं और फील्ड में हम लोग फील्ड की वैल्यू पास कर सकते हैं। तो ये एक तरीका है काम करने का, मतलब ये एक तरीका है कि हम भैया चेंज कर रहे हैं। अदरवाइज आप अगर आप फॉर्म हैंडल पे ये चीज़ ना करना चाहो तो आप क्या कर सकते हो, आप हर एक फील्ड पे चेंज लगा दो। जैसे फॉर एग्जांपल फॉर्म हैंडल में सिर्फ आप फॉर्म फॉर्म हैंडल कराना चाह रहे हो तो हम यहाँ पे एक और फील्ड बना लो। यहाँ पे function function form field change, और यहाँ पे इवेंट मिल रहा है, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो, एग्जैक्टली सेम आप सेट मेटा एंड मेटा में मैं क्या करूँगा, सिर्फ मैं प्रॉपर्टी चेंज करूँगा किसकी, इवेंट जो मिल रहा है इवेंट डॉट नेम की value, event dot target dot value and event dot target dot I think name था, टारगेट डॉट नेम था। ओके, ये चीज़ हो गई। I think पहले इन दोनों की वैल्यू देख लेते हैं क्या आ रही है, उस हिसाब से हम लोग चेंज करेंगे। तो हम लॉग करेंगे console dot log event dot target dot name and event dot target dot value. And अब हम ये फॉर्म फील्ड अपने दोनों फील्ड्स पे लगाएंगे ऑन चेंज पे। तो जैसे अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप इनपुट फील्ड चेंज करते हो ये ऑन चेंज, तो हम यहाँ पे फॉर्म फॉर्म फील्ड चेंज लगा देंगे एंड सेम लगा देंगे अपने टेक्स्ट एरिया पे भी कि अगर आप वो वाला भी चेंज करते हो यहाँ पे भी on change form field change. तो आप जैसे आपने चेंज किया, ये देखो टाइटल आ रहा है, this is title, that means हमारे पास नेम और वैल्यू दोनों आ रही है। हमने लिख दिया you to लिख दिया, अगर मैंने वाई लिख दिया तो आप देखो टाइटल में वाई आ रहा है, that means field का नाम आ रहा है, साथ ही साथ में उसकी वैल्यू आ रही है, ठीक है। अगर यहाँ मैंने डाल दिया, मैंने डाल दिया सपोज this, तो आप देखो डिस्क्रिप्शन में दिस आ रहा है। सो अब हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इसको। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको करके दिखाया था ना, यस, इसको आप चेंज कर सकते हो। तो हम चाहते हैं कि डायनेमिक वैल्यू इवेंट या डायनेमिक जो ऑब्जेक्ट की की है वो चेंज हो जाए, वो यहाँ पे आ जाए। जैसे फॉर एग्जांपल नेम है तो टाइटल आ जाएगा और फिर टाइटल की वैल्यू आ जाएगी, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन की वैल्यू आ जाएगा। बट मैं क्या करूँगा, मैं साथ ही साथ में कॉपी कर लूँगा मेटा के ऑब्जेक्ट्स या मेटा को, एंड then comma लगा के ये यूज़ करूँगा। मतलब पहले की वैल्यूज़ आ जाएंगी और साथ साथ में ये नई वैल्यूज़ आ जाएंगी, ठीक है। नाउ अब हम यहाँ पे देखेंगे, जब फॉर्म अपना सबमिट करेंगे तो देखते हैं कि आपके मेटा में क्या है, वीडियो के अंदर क्या है। तो हम console dot log meta and let's see. तो हम यहाँ पे लिखेंगे टाइटल में रिएक्ट वीडियो, इसको अभी हटा देंगे, लॉग जो आ रहा है और this is react video, and हम सबमिट करेंगे एंड आप देखो मेटा ऑब्जेक्ट मिल रहा है, मेटा के अंदर आ रहा है डिस्क्रिप्शन, कुछ गड़बड़ हो गया, I think हम लोगों ने ये चीज़ गलत लगा दिया। हाँ, ये एक ऑब्जेक्ट का जो है वो गलत यूज़ कर लिया हम लोग, एंड हम लोग इस लॉक को भी हटा दो, ये सिर्फ लॉक टेस्टिंग और सीखने के लिए था बस। हाँ, सबमिट करेंगे, यस, आप देखो हमारे पास description this is react video आ रहा है। हाँ, ओके, सो एक बार रिफ्रेश कर लो। हाँ, this is title, this is description, submit करो, यस, आप देखो हमारे पास टाइटल आ रहा है, this is title, this is description, और फाइल फील्ड हमने अलग ही ले रखी है, ठीक है। सो अब हमें यहाँ पे फाइल को सबमिट करना है, submit the file to the server, submit the file to server. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक फंक्शन बना देंगे, सबमिट फाइल टू सर्वर, ठीक है। हम एक फंक्शन बनाएंगे, फंक्शन सबमिट फाइल या सेव वीडियो टू सर्वर नाम से एक फंक्शन बनाएंगे, और इस फंक्शन को हम देंगे और वीडियो, साथ ही साथ में वीडियो मेटा डेटा, ये दो चीज़ हम देंगे। और ये जो फंक्शन होगा ये असिंक फंक्शन होगा, असिंक, ठीक है। I think इसके अंदर हम लोग असिंक बना सकते हैं। क्या कह रहा है ये, कह रहा है असिंक पहले लिखते हैं क्या, I don't know, let's try async, ठीक है। एंड जिसे हम अवेट यूज़ कर सकें, जिसे हम अवेट यूज़ करें। नाउ अब हमारे पास इसको हम यहाँ पे कॉल कर लेंगे, कैसे, देखो हम यूज़ करेंगे सेव वीडियो, एंड सबसे पहले वीडियो अपनी पास, पास करेंगे तो सेलेक्टेड फाइल पास कर देंगे, कॉमा अपना मेटा पास कर देंगे, यस हमने पास कर दिया। अब हमारा ये कॉल होगा, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेट अपलोडिंग, सेट अपलोडिंग को कर देंगे ट्रू। अगर आपने इसको कहीं भी यूज़ कर रखा हो सेट अपलोडिंग तो अपने आप से वो काम होने लगे। दूसरी चीज़, हम यहाँ पे सेट अपलोडिंग हो गया, अब प्रोग्रेस वगैरह हम इस्तेमाल करेंगे तो हम यहाँ पे करेंगे API call, API API call. अब एपीआई कॉल कैसे करना है, आ, हम ऑब्वियसली बात एक्सियोस यूज़ करेंगे, तो हम यहाँ पे आते हैं, axios, axios, axios and axios को आप इंस्टॉल कर सकते हो N P M I, yes, इससे इंस्टॉल कर सकते हो। Let me install, थोड़ी देर के लिए कंट्रोल जेड कर लो इसको, एंड हमने N P M I axios मार दिया है, and then N P M run dev आप अगेन कर लो, ठीक है। एक्सियोस इंस्टॉल हो चुका है। अब एक्सियोस कैसे यूज़ करना है, आप इन यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हो, यहाँ पे इंस्टॉलिंग पैकेज एग्जांपल्स आप देख सकते हो, इन्होंने बना इंपोर्ट एक्सियोस, ये देखो एक्सियोस को इंपोर्ट कर सकते हो, देन वगैरह यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज आप एसिंक वाला तरीका यूज़ करना चाह रहे हो चाह रहे हो तो आप एक्सियोस डॉट गेट यूज़ करके देन असिंक की हेल्प से आप रेस्पॉन्स यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। सो हम लोग कुछ ऐसा यूज़ करेंगे हम लोग। अच्छा, अगर आप if you want to use chat GPT तो मैं बता देता हूँ चैट जीपीटी कैसे यूज़ करेंगे, ठीक है। हाँ यस यार, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे axios call to upload file with progress, ठीक है। सो चैट जीपीटी भी यूज़ करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यूज़ करिए जहाँ जहाँ मौका मिले, जिन जिन टूल्स का यूज़ करने का मौका मिले उन सारे टूल्स का यूज़ करिए। आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, इसने बता दिया। आप क्या करो, एक्सियोस, यस, इन्होंने ये फाइल बना रखी है, एसिंक file upload बना रखा है, एंड इन वैलिडेशन अभी बाद में हम लोग लगा लेंगे। हम लोग क्या कर सकते हैं, yes, await axios dot post use कर सकते हैं और यहाँ पे यूआरएल डाल सकते हैं। तो चलो यूज़ करते हैं भाई, आ जाओ अपने कोड के अंदर, यहाँ पे कोड एंड यहाँ पे यूज़ करेंगे हम लोग एक्सियोस डॉट पोस्ट, ये मेथड यूज़ करेंगे। साथ ही साथ में हमारा फंक्शन असिंक है तो हम यहाँ पे अवेट यूज़ कर सकते हैं, और अवेट यूज़ करें तो ट्राई कैच यूज़ करेंगे हम लोग, ठीक है, ट्राई कैच यूज़ करेंगे। कैच में हम क्या करेंगे, लॉक कर देंगे अपने एरर को, ठीक है, एंड साथ ही साथ में हम यहाँ पे पोस्ट करेंगे, यूआरएल यहाँ डालेंगे, हाँ, सपोज लोग H T T P slash slash local host eight zero eight zero slash A P I slash V one slash videos videos. एक बार हम बैकएंड चेक कर लेते हैं। और वीडियो कंट्रोलर था A P I slash V one slash videos और eight zero eight zero port ही था, एक बार रन करके चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो यस, 8080 पे हमारा सर्वर चल रहा है, परफेक्ट। आ जाते हैं वापस, तो local host eight zero A P I slash videos, ठीक है। एंड देन यहाँ पे हमें अपना फॉर्म डेटा पास करना है, एक्चुअली अपना डेटा पास करना है, फॉर्म डेटा अभी ये बनाएंगे, बनाया नहीं हमने। एंड देन हमें एक ऑब्जेक्ट पास करना है, आप चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, यस, आप देखो यहाँ पे हमने फॉर्म डेटा पास करना है, देन हमें एक ऑब्जेक्ट पास करना है, और ऑब्जेक्ट में हमें आ, ये वाला बड़ा सा ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट के अंदर हमें एक हेडर नाम से की रखनी है, तो मैं कहूँगा हेडर, और हेडर में अगेन एक ऑब्जेक्ट है आई थिंक, और यस, जिसका कंटेंट टाइप डिफाइन करेंगे, तो हम लिखेंगे यहाँ कंटेंट टाइप, और कंटेंट टाइप हमें ऑब्वियसली मल्टी पार्ट रखना है, तो multi part form data decide करेंगे, multi part, multi part form I think slash लगा हुआ है तो फॉर्म डेटा डैश के साथ रहेगा और मल्टी पार्ट स्लैश के साथ रहेगा, मल्टी पार्ट, ठीक है। तो हेडर हमने डिफाइन कर दिया कि हमारा डेटा किस टाइप का जा रहा है, एंड then file इस, इस वाले ऑब्जेक्ट को आप बंद कर दीजिए यहाँ पे। Then दूसरा हमारा एक है upload progress, on upload progress, ये जो फंक्शन है ये हमें प्रोग्रेस देगा जिसमें हमें प्रोग्रेस इवेंट मिलेगा। तो हम कहेंगे ठीक है progress, progress event, P small कर दो, ये एक्चुअली कॉल बैक फंक्शन है, यस। एंड हम चाहो तो प्रोग्रेस इवेंट को आप प्रिंट करके देख लो कि अपलोड करते समय क्या क्या मिल रहा है, उस हिसाब से हम यूज़ कर लेंगे इसको। Progress log, sorry log progress event, बस I don't think उसके आगे कुछ करना है। एंड आप यहाँ पे सेट प्रोग्रेस में इसको डाल सकते हो, प्रोग्रेस इवेंट डॉट, अभी इसको प्रोग्रेस बनाएंगे तब डालेंगे, अभी इसको छोड़ दो क्योंकि इवेंट में हमें यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिलेगी। फिर हम क्या करेंगे, यूजफुल इन्फॉर्मेशन को अपने उसमें प्रोग्रेस में सेट करेंगे। uh, उसके बाद जब ये अपलोड हो जाएगा तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे मैसेज सेट कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमारा ये अवेट तगड़ा चल चुका है, ये अवेट यहाँ से यहाँ तक, then आप यहाँ पे सेट मैसेज में आप डाल सकते हो फाइल अपलोडेड, ठीक है। एंड ये हमें रिस्पॉन्स दे देगा, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको रिस्पॉन्स में डाल सकते हैं एंड हम रिस्पॉन्स को भी कंसोल डॉट लॉग करके देख सकते हैं कि रिस्पॉन्स में एक्चुअली हमें मिल क्या रहा है, ठीक। उस हिसाब से हम रिस्पॉन्स को दिखा देंगे क्या स्टेटस मिल रहा है, क्या कुछ मिल रहा है। So that's it, I think हमारा काम हो जाएगा। कुछ वैलिडेशंस अगर लगाना है तो आप वैलिडेशन को कॉल करने से पहले ही लगा लो। जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है कि इफ़ अगर आपने फाइल सेलेक्टेड नहीं की है, सेलेक्टेड फाइल में नल है या डेटा नहीं है, सो इन that case आप यहाँ पे कुछ मैसेज दिखा दो अलर्ट से, select file, select file and इसी के जस्ट नीचे से रिटर्न कर दो, ठीक है। तो जैसे अगर आपने फाइल सेलेक्ट नहीं की है, मैं दिखाता हूँ आपको, अगर आपने फाइल सेलेक्ट नहीं की है, ये हमारा प्रोजेक्ट है, सो अगर आपने फाइल सेलेक्ट नहीं की, अपलोड कर दिया तो सेलेक्ट फाइल ऑप्शन आ रहा है, सेलेक्ट फाइल कि भैया पहले आप फाइल को सेलेक्ट करिए then आप काम करिए, ठीक है। और अगर आपने फाइल सेलेक्ट कर दिया तो हमारा ये वाला मेथड कॉल हो जाएगा, save video to server and axios की हेल्प से पोस्ट रिक्वेस्ट चली जाएगी, पोस्ट रिक्वेस्ट इसी बारे पे चली जाएगी और हमें फॉर्म डेटा भी बनाना है। तो हम क्या करते हैं, let's create a form data. तो हम कहेंगे हाँ, एक ऑब्जेक्ट होगा कॉन्स्ट या कॉन्स्ट बना लो चाहे फॉर्म डेटा, एक वेरिएबल है, new form data, new form data, sorry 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 form data. And हम क्या करेंगे, इस फॉर्म डेटा में अपेंड करेंगे सबसे पहले टाइटल एंड then उसकी वैल्यू जो कि आ रही है और video मेटा डेटा डॉट टाइटल से आ रही होगी। Then form data dot append करेंगे डिस्क्रिप्शन जो हमें video meta data dot description से मिल रहा होगा। साथ ही साथ में फॉर्म डेटा डॉट अपेंड करेंगे अपनी फाइल जो कि हमें मिल रही होगी सेलेक्टेड फाइल से। अब इन फॉर्म के अंदर ये जो कीज़ है वो इंपॉर्टेंट है, ये वही कीज़ होंगी जो हमने सर्वर पे एक्सेप्ट कर रखी हैं कीज़ को अपने कंट्रोल के अंदर ही। देखो title, file, title and description, that's it. And then यही फॉर्म डेटा हमने उठा करके ये देखो यहाँ पे पास किया। तो हमने अपने axios के पोस्ट मेथड में तीन चीज़ें पास की हैं। एक तो हमारा यूआरएल है, किस पे हमें डेटा सेंड करना है, क्या डेटा भेजना है, और ये ऑब्जेक्ट जो इन्फॉर्मेशन बता रहा है कि भैया हेडर क्या होगा, progress on upload progress call back क्या होगा, ठीक है। यस दैट्स इट. अब हम लोग ज़रा ट्राई करते हैं, आ जाते हैं यहाँ पे, रिफ्रेश कर लो। हाँ हाँ React video, this is React video, this is React video, and video को हम लोग सेलेक्ट कर दें। वैलिडेशन हमने नहीं लगा ले रखी है सर्वर पे भी, यहाँ पे भी, ठीक है। एंड सबमिट कर दें। एंड आप देखो यहाँ पे एक एरर आ गई है, axios एरर आई है। इसको ओपन करोगे तो आई थिंक एरर आ रही है, देखिए नेटवर्क एरर आ रही है। नेटवर्क एरर में मैसेज में नेटवर्क एरर मिल रहा है, हम्म, ठीक है। ओके सो आई थिंक कुछ गड़बड़ लिख दिया। यूआरएल पहले चेक कर लो, एच टी टी पी है नॉट पी एस, ठीक है। तो ये कह रहा है कि हमारे पास क्रॉस ओरिजिन की एरर आ रही है। ऑब्वियसली बात हमारा ये जो फ्रंट एंड है ये दूसरे डोमेन पे चल रहा है और हमारा बैक एंड दूसरे डोमेन पे चल रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये बैक एंड की एरर है, ठीक है। हम क्या करेंगे, अपने बैक एंड पे चलेंगे यहाँ पे एंड हम अपने कंट्रोलर पे यहाँ पे ऐड कर देंगे एक क्रॉस ओरिजिन नाम का एनोटेशन, और यहाँ पे अपने फ्रंट एंड का यूआरएल डाल सकते हैं या अभी के लिए हम स्टार डाल देंगे। स्टार मतलब हम सारे ओरिजिन अलाउ कर रहे हैं अपने बैक एंड के लिए, ठीक है। नाउ फिर से यहाँ पे आएंगे एंड अगेन हम लोग सबमिट करेंगे। यस, आप देखो हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन आई हैं, देखते हैं क्या क्या इन्फॉर्मेशन आई है, ठीक है। सो हमारे पास एक वीडियो डॉट जे एस एक्स से सिक्सटी सिक्स लाइन से डेटा आया है, मतलब इन्फॉर्मेशन आई सिक्सटी सिक्स लाइन से यहाँ से, और एक हमारे पास आया है सेवेंटी वन लाइन से, मतलब यहाँ से। तो अगर सिक्सटी सिक्स मतलब ये देखो, तो हमारे पास बेसिकली प्रोग्रेस इवेंट कितना बाइट वगैरह ये सब चीज़ आया। तो देखो यहाँ पे लोडेड प्रोग्रेस रेट टोटल आया है, ठीक है। तो इसके हेल्प से हम प्रोग्रेस दिखा सकते हैं, अभी दिखाएंगे वो भी। एंड जो इन्फॉर्मेशन बाद में आया है उसमें आप देखो डेटा, मतलब जो रिस्पॉन्स आया रिस्पॉन्स डॉट डेटा से हम देखो कंटेंट टाइप एक्सेस कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन एक्सेस कर सकते हैं और अपना टाइटल, वीडियो का टाइटल एंड वीडियो आईडी, ये हमारे पास वीडियो आईडी आ चुकी है। That means हमारी file upload हो चुकी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। फाइल हमारा बैकएंड में जा चुका है। बैकएंड एक बार चेक कर लेते हैं, अपना डेटाबेस चेक करते हैं यार, वर्क बेंच, ठीक है। एंड यहाँ पे अगर देखें तो स्कीमास में देखे थे और अपनी टेबल है हमारी Y T videos, yes I think yes this is React video आ चुकी है। ओके, सो अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा मैनेज करते हैं, प्रोग्रेस वगैरह दिखाते हैं। तो प्रोग्रेस दिखाने के लिए I think हम लोगों ने, हाँ, दिखाता हूँ आपको, हम लोगों ने यहाँ पे जब चैट जीपीटी यूज़ किया, यस, तो इसने बता रखा है कि आपको क्या करना है, प्रोग्रेस को यूज़ करने के लिए आपको मैथ डॉट राउंड करना है, then कितना प्रोग्रेस लोड हुआ है परसेंटेज बेसिकली निकालना है, into hundred divide by progress dot total. तो एग्जैक्टली हम यही कर सकते हैं, एग्जैक्टली इसको कॉपी कर लो एंड यहाँ पे आ जाओ कोड के अंदर एंड प्रोग्रेस में हम इससे पता चलेगा कि event progress event dot loaded कितना लोड हुआ है into hundred divided by total कितना परसेंटेज आएगा। एक बार जब परसेंटेज आ जाएगा प्रोग्रेस में तो हम क्या कर सकते हैं, अब प्रोग्रेस को डायरेक्टली हम लोग सेट प्रोग्रेस में सेट कर सकते हैं एंड समझने के लिए हम कंसोल डॉट लॉग भी लगा के प्रोग्रेस को यहाँ पे प्रिंट कर देंगे। ठीक है, प्रोग्रेस को प्रिंट कर देंगे, इससे हमारा प्रोग्रेस पता चल जाएगा। एक चीज़ और करेंगे, हमारे पास जब चीज़ें अपलोड हो जाएंगी तगड़ी परफेक्टली ट्राई के अंदर ही, तो अपलोडिंग को हम फिनिश मार देंगे। मैसेज आ चुका है तो सेट अपलोडिंग that means फिर से हम फॉल्स कर देंगे, और एरर आ जाएगा तब भी हम लोग सेट अपलोडिंग को फॉल्स कर देंगे। इनकेस अगर एरर आ जाता है तब भी हम सेट अपलोडिंग को फॉल्स कर देंगे, ठीक है। और एरर आ जाता है तो सेट मैसेज को हम लोग यहाँ पे डाल देंगे, जैसे error in uploading file, error in uploading file. तो ये चीज़ हो चुकी है। अब हम क्या करते हैं, अब हम लोग यहाँ पे प्रोग्रेस वगैरह सेट करते हैं। ये बंद कर दो यार, आप चैट जीपीटी की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत होगी फिर से हम लोग ओपन कर लेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग लगाते हैं प्रोग्रेस, जो फाइल को अपलोड करके करते हुए दिखा रहा हो, एंड मैसेज वगैरह अपलोड हो जाए तो दिखाना है। तो अगर देखें यहाँ पे हमारे पास तो कोई प्रोग्रेस कंपोनेंट है क्या, प्रोग्रेस, यस, हम इस प्रोग्रेस को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें आप साइजिंग वगैरह मैनेज कर सकते हो, ये सब चीज़ मैनेज कर सकते हो, थीमिंग और भी मैनेज कर सकते हो, ठीक है। बट मैं तो कहूँगा ठीक है, हमें कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, प्रोग्रेस चाहिए बस ये, जिससे अपलोडिंग आता रहे, ठीक है। मैं कहूँगा ठीक है, इस प्रोग्रेस को कॉपी करते हैं, मतलब यूज़ करते हैं, कैसे दिखा देखते हैं, आ जाते हैं यहाँ पे एंड अपने यूआई के अंदर जो बना रहे हैं ना, यहाँ पे बटन के जस्ट ऊपर यहाँ पे हम लगाएंगे, यहाँ पे क्लास फ्लेक्स लगा देंगे एंड जस्टिफाई सेंटर लगा देंगे, जस्टिफाई सेंटर, एंड हम यूज़ करेंगे प्रोग्रेस प्रोग्रेस क्या क्या डालना है इसके अंदर, कितना प्रोग्रेस प्रोग्रेस हो चुका है। तो पहले हम ऐसे फिफ्टी डाल देते हैं, चेक कर लेते हैं कि क्या बन क्या रहा है भाई, उसके बाद हम बनाएंगे ना। हाँ कुछ तो बन के नहीं आया, बटन के ऊपर दिखना चाहिए था। कुछ और चीज़ें लगानी है I think. Let's see, text level flow white है, साइज एल जी है, लेबल प्रोग्रेस, लेबल टेक्स्ट, ठीक है, ये दोनों यूज़ कर लेते हैं, ये तीनों यूज़ कर लेते हैं, बाद में हम अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लेंगे। फिफ्टी रखो प्रोग्रेस एंड यहाँ पे ठीक है, टेक्स्ट लेबल में हम यूज़ करेंगे वी uploading, uploading साइज, ठीक है, ये सब चीज़ ठीक है। आ जाओ आप देखो, हाँ ठीक है, uploading आ रहा है, पचास परसेंट डन हुआ है। एक चीज़ और करो यार, साइज़ एल जी है तब भी ये बहुत छोटा सा दिख रहा है यार, इसको बड़ा सा चाहिए मुझे, यहाँ से यहाँ तक हल्का सा। हाँ बॉर्डर लगाओ, ये देखें डिव तो ठीक है यार, हाँ डिव तो ठीक है, थोड़ा सा और हमें देखना पड़ेगा। पोजिशनिंग वगैरह है, ये सब तो ठीक है। साइजिंग एक्स्ट्रा लार्ज यूज़ कर सकते हैं हम, एक्सेल यूज़ कर सकते हैं, कलर डार्क यूज़ कर सकते हैं। एक्स्ट्रा लार्ज देखते हैं ज़रा, एक्सेल विड्थ इसकी क्यों नॉर्मल देखो, बाय डिफ़ॉल्ट क्या है साइज इसकी, बाय डिफ़ॉल्ट तो बहुत ही छोटा आ जा रहा है। साइज साइज है हमारी एल जी, ठीक है, विड्थ तो ले ही नहीं रहा, ज़रा देखते हैं। ज़रा इसको हंड्रेड करके देखते हैं, हंड्रेड में तो इतना ही फुल आ रहा है, ठीक है। और और कोई कस्टमाइजेशन कर सकते हैं क्या? इस बॉर्डर को हटा दो, बॉर्डर से कोई मतलब नहीं, सिर्फ चेक करने के लिए था, डिज़ाइनिंग करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से दिखेगा आपको। और अगर ये हटा देते हैं लेवल टेक्स्ट, ठीक है, लेवल प्रोग्रेस भी हटा दो, नहीं लेवल टेक्स्ट हटा दो, तो और छोटा जा रहा है, और छोटा जा रहा है, जितना कंटेंट I think उतना ही ले रहा है। हाँ जितना कंटेंट है ये उतना ही ले रहा है। एक बार मैं देखता हूँ, ये डिव है ना, विथ इसके हंड्रेड परसेंट चल ही नहीं रही है, हंड्रेड परसेंट आई थिंक इसमें फ्लेक्स लगा दिया, इस वजह से प्रॉब्लम हो रही है। इस फ्लेक्स को हटा दो ज़रा, यस इसको हटा दो, हंड्रेड परसेंट आ गई विड्थ अपलोडिंग, ठीक है। तो इस तरह से अपलोडिंग आएगा लिख करके हंड्रेड परसेंट। अब इसको मैनेज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं एग्जैक्टली ये जो प्रोग्रेस है ना, इस पर हम डाल देते हैं अपना प्रोग्रेस वाला वेरिएबल एग्जैक्टली। एंड इसको हम लोग दिखाएंगे कब, जब अपलोडिंग ट्रू होगा। तो हाइड का ऑप्शन है कहीं, हिडन में अपलोडिंग जब ट्रू होगी तब ये दिखेगा, मतलब अपलोडिंग की वैल्यू ट्रू होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई video upload करो, अपलोडिंग ट्रू होगी तो ये दिखेगा, जैसे अपलोडिंग फॉल्स होगी तो ये नहीं दिखने लगेगा। सेम मैसेज के लिए भी हम लोग दिखाते हैं, सेम इसी तरह कॉपी कर लीजिए अलर्ट, एंड यहाँ पे हमारे पास एक अलर्ट होगा, alert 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 alert. So जैसे फॉर एग्जांपल अलर्ट, ये देखिए तो सक्सेस अलर्ट है तो अलर्ट दिखा सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलो अलर्ट, अलर्ट किस टाइप का है, इसका colour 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 failure नहीं, मैं सक्सेस लेना था कलर भाई, कलर सक्सेस है, कलर सक्सेस है। एंड बस इसके अंदर मैसेज दिखा दो यार, ऑन डिसमिस वगैरह लगाना हो तो लगा सकते हो, अदरवाइज सिंपली हम ये कॉपी करेंगे और इस अलर्ट के अंदर चिपका देंगे with proper message success alert, ये सक्सेस अलर्ट, और इस स्पैन के अंदर हमारा मैसेज आ जाएगा जो ऑलरेडी हमने बना रखा है अपना मैसेज, ठीक है। सो लेट्स सी, चेक करते हैं, मैसेज के अंदर अभी कुछ नहीं है। अच्छा फाइल अपलोडेड है, आई थिंक अपलोड कर चुके हैं फाइल, यस, तो इसीलिए आ रहा था, पहले हम लोग एक बार अपलोड कर चुके हैं। नाउ अभी ये दिखेगा कब, जब वो हमारा मैसेज के अंदर कुछ हो तभी दिखेगा, अदरवाइज मैसेज के अंदर कुछ ना हो तो ना दिखे, ऑब्वियस बात है। या फिर अपलोडिंग, हाँ मैसेज के अंदर कुछ है तो दिखे, अदरवाइज ना दिखे ये। तो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, हम लोग यहाँ पे एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे कंडीशन लगा सकते हैं कि इफ़ मैसेज में है कुछ तो आपको दिखाना है, अदरवाइज नहीं दिखाना है, तो ये नहीं दिखेगा। सेम यहाँ पे हिडन को ट्रू नहीं करेंगे, हम कहेंगे अगर अपलोडिंग हो रही है तो आपको दिखाना है, अदरवाइज नहीं दिखाना है, सिंपल एज दैट. यस, तो अगर अपलोडिंग हो रही है दिखेगी, जैसे ही अपलोडिंग डन होगी मैसेज में कुछ आएगा तो हमारा मैसेज दिख जाएगा। एंड साथ ही साथ में ये बटन भी डिसेबल मैं करूँगा जब तक अपलोडिंग हो रही है। एक बार डिसेबल, हाँ बिल्कुल सही, डिसेबल्ड है अगर अपलोडिंग हो रही है तो, तो जब जब तक अपलोडिंग होगी तब तक ये नहीं दिखेगा। ज़रा मैं ट्राई करता हूँ, दिस इज Complete video testing, this is video description. अब बड़ी फाइल को चूज़ करते हैं हम लोग, एम पी फोर की बड़ी फाइल, ये वाली फाइल चूज़ करते हैं एंड सबमिट कर देते हैं। Yes exactly, wow, this is what we want. ठीक है, फाइल हमारी अपलोड हो चुकी है एंड प्रॉपर हमें मैसेज मिला, अपलोडिंग भी दिखा एंड उसके बाद मैसेज हमारा मिल चुका है, काम हो चुका है। देन दूसरी फाइल अगर जैसे हमें अपलोड करना चाहें, लेट सपोज फिर से वही file upload करके दिखाता हूँ। यस चौबीस, वाव, ठीक है, मतलब मज़ा ही आ गया यार। कोई और फाइल जैसे अपलोड करना हो, यस ये वाली file upload करना है, यस एक काम कर सकते हैं और कि जैसे ही हमारा अपलोडिंग हो जा रहा है तो हम प्रोग्रेस को ज़ीरो कर दें। सो लेट्स सी, ये है ना प्रोग्रेस, हाँ आई थिंक ये ये file upload अगर कंप्लीट हो गया तो सेट प्रोग्रेस को हम ज़ीरो कर देंगे। अगर file upload कंप्लीट हो गया तो फिर प्रोग्रेस दिखाने का कोई मतलब ही नहीं, ठीक है। एंड फॉर एग्जांपल कोई और बड़ी फाइल लो, अपने वीडियो से ले लेते हैं कोई फाइल, ठीक है, यहाँ से ले लो कोई फाइल, यस, और ये डिसेबल है जब तक ये अपलोड हो रहा है। वाह वाह, मज़ा आ गया, ठीक है। सो इस हिसाब से हम लोग बना सकते हैं। अपलोडिंग अपलोडिंग आ रहा था, देन सारा काम हो जाए। आप चाहो तो सर्कुलर भी यहाँ पे प्रोग्रेस बना सकते हो, आप प्रोग्रेस बार को कस्टमाइज़ कर सकते हो। क्या इनके पास और कस्टमाइजेशन है क्या? Progress bar I don't think और कस्टमाइजेशन हमारे पास, इन्होंने बस इतना ही चीज़ें ले रखी हैं। ये ले सकते हो कस्टमाइज, ये सब चीज़ कर सकते हो। रेड ग्रीन इन्होंने ले रखा है तो ये सब चीज़ देख सकते हो। कलर डार्क दो रेड है, ग्रीन है, अगर आपको ग्रीन लेना है तो आप प्रोग्रेस में ग्रीन ले सकते हो। यहाँ पे कहाँ पे गया ग्रीन, ये प्रोग्रेस, इसमें आप कलर डिफाइन कर सकते हो ग्रीन, तो फिर आपको प्रोग्रेस कुछ ऐसा दिखने वाला है। Yes, hmm streaming application, streaming application, this is video streaming application. And then हम क्या करेंगे, आ, एक कोई video upload करेंगे, लेट सपोज आठ सेकेंड की, आठ मिनट की वीडियो। यस, सक्सेस हो गया फाइल। और जब तक video upload हो रही हुई तब तक सबमिट कोई नहीं कर सकता। तो ये एक हमने बना दिया, एक कह सकते हो कि हमने एक अपलोडर बना दिया जहाँ से हम वीडियोस को अपलोड कर सकते हैं। अब इसकी लिमिटेशन ये है कि हम अभी एक ही video upload कर पा रहे हैं। फ्यूचर में हम चाहते हैं मल्टीपल video upload करने के लिए, तो सिंपली यहाँ पे हम मल्टीपल फाइल चूज़ कर सकते हैं एंड then backend में हम लोग मल्टीपल फाइल्स को हैंडल कर सकते हैं। सेम तरीका होगा, बस फाइल्स को मल्टीपल हैंडल करना होगा। सो आई थिंक अब हम वीडियो को अपलोड कर पा रहे हैं। एक बार हम बैकएंड चेक कर लेते हैं, आ, क्या हमारे पास डेटा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, एग्जैक्टली इंसर्ट हो रहा है। एंड इसको क्लियर कर लो। एंड यस, आपके पास बहुत सारी वीडियोज़ यहाँ पे आ चुकी हैं ऑलरेडी, देख सकते हो।
ठीक है। एंड डेटाबेस अगर हम चेक करते हैं, let me check the database. So अगर रिफ्रेश करें, यस हमारे पास इतने सारे डेटाबेस में वीडियोस आ चुका है। दिस इज रिएक्ट करके वीडियोस यहाँ पे आ चुके हैं, टाइप भी आ जा रहा, सारी टाइप की वीडियोस आ जा रही हैं। ओके, सो इस तरह से हमने बना लिया एक वीडियो अपलोडर। अब आपका काम है कि वैलिडेशन लगाना, कुछ और आप यूज़ कर सकते हो, लगा सकते हो, जैसे डिसमिसेबल वाला अलर्ट बना सकते हो, जैसे मैं दिखाता हूँ आपको। अलर्ट चूज़ करो यार, थोड़ा सा और इसको कस्टमाइज अच्छा बना लेते हैं हम लोग। तो हम चाहते हैं कि डिसमिस भी कर सकें हम, और आइकन भी यहाँ पे लगा सकें। तो काम करते हैं ऑन डिसमिस, हाँ पहले तो एक आइकन हमें चाहिए होगा। आइकन हमारे इस अलर्ट में आइकन नहीं मिल रहा ना। ओके सो हम्म ठीक है, सो हम ऑन डिसमिस यूज़ करते हैं। ये आई थिंक आइकन ऐड कर देगा हमारे लिए। Let's do that, let's do the same. यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं ऑन डिसमिस, और अलर्ट कुछ नहीं देंगे, बस ऐसे ही हमें ऑन डिसमिस, जिससे आप डिसमिस कर सको। सो छोड़ दो, ठीक है। क्या ऑन डिसमिस लगाने से हमारे पास डिसमिस वाला बॉक्स बन के आएगा? देखते हैं, एक बार चूज़ कर लो यहाँ से कुछ, कोई और वीडियो फाइल चूज़ करो। This is final video, this is final video description, submit कर दो। तो ये तो कह रहे हैं कि ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि you can add on dismiss props on alert component to add the dismiss button to the alert box by adding the function inside. Hmm, तो वही तो मैंने किया था भाई, ऑन डिसमिस ऐड किया, बट कॉल बैक ऐड करेंगे। Let's see, let's add the call back, but हमें कुछ करना नहीं है। हाँ यस, डिसमिस, डिसमिस हो चुका है, बट डिसमिस करना भी तो है मैं। This is testing file title, this is testing file description. ये सब चीज़ें आपको करना पड़ेगा भाई। सबमिट, file upload हो रही है तगड़ा, हंड्रेड यस, बट ये डिसमिस नहीं हो रहा है। डिसमिस कैसे करें? लेट्स सी, अगर if anyone wants to dismiss, okay so dismiss कैसे करें?
राउंडेड के लिए तो राउंडेड लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं। और ठीक है, बाकी बॉर्डर विद एसेंट लगा सकते हैं। चलो कुछ और ट्राई करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए आप राउंडेड यूज़ करेंगे हम लोग and border with accent use करेंगे और कुछ ऐसा बनेगा। एडिशनल कंटेंट के लिए आप डाल सकते हो, ठीक है। ये नहीं बताया उन्होंने डिसमिस कैसे करें। और आइकन भी यूज़ करेंगे हम लोग, आइकन ऐड कर सकते हैं, आइकन हम लोग अभी ऐड नहीं किया हम लोगों ने। तो डिसमिस करने के लिए हम लोग को आई थिंक बनाना पड़ेगा एक इवेंट हैंडल, हम लोग कर ही रहे हैं तो हमें एक वेरिएबल ट्रैक करके देन उसे डिसमिस करना पड़ेगा, ठीक है। Okay now let's try, yes कुछ ऐसा हमारा सक्सेस बॉक्स दिख रहा है, ठीक है। एक इवेंट हमें बनाना पड़ेगा जिस पर क्लिक करके हम इसको हटा सकते हैं। Okay okay, if you want to add Toastify तो आप वो भी बता देता हूँ आप कैसे करो। आ जाओ, React Toastify, yes React Toastify use कर सकते हैं। ये रिएक्ट टोस्टीफाई है। आई थिंक को कुछ कूल कुछ कूल और भी हमारे पास रिएक्ट टोस्ट्स हैं हमारे पास, देखते हैं ज़रा। रिएक्ट हॉट टोस्ट भी है एक, यस कुछ ऐसा, इसको भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन में जा करके। एन पी एम इंस्टॉल, चलो कर लेते हैं इंस्टॉल। हॉट टोस्ट यूज़ कर रहे हैं, हॉट टोस्ट बंद कर लो भी थोड़ी देर से, इंस्टॉल हो गया। देन फाइनली हमें क्या करना है, बेसिक यूसेज है हमारा कि हम सिर्फ और सिर्फ टोस्टर टोस्टर लगाना पड़ेगा। So let me put the toaster inside app dot J S. हम लोग यहीं पे टोस्टर को ऐड कर देते हैं, टोस्टर रिएक्ट हॉट टोस्टर से हमने टोस्टर ऐड कर दिया। देन फाइनली हम टोस्ट यूज़ कर सकते हैं मैसेज देने के लिए, टोस्ट को इंपोर्ट करके। सो, यहाँ पे हम इंपोर्ट करते हैं टोस्ट। जैसे file upload हुई, कहाँ गया file upload, पहले इसको रन कर लो, N P M run dev, sorry N P M run dev हमने कर लिया है। नीचे आ जाओ एंड सक्सेस कहाँ हुआ है हमारा, ऊपर सक्सेस, यस यहाँ पे हुआ सक्सेस। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, टोस्ट यूज़ कर सकते हैं डॉट सक्सेस, एंड सक्सेस के अंदर हम क्या क्या पास कर सकते हैं, मैसेज देन ऑप्शन। तो अभी के लिए तो मैसेज पास कर देता हूँ और file uploaded, uploaded सक्सेसफुली, ठीक है। और अगर कोई एरर आती है सो इन दैट केस हम टोस्ट डॉट एरर यूज़ करेंगे और file not uploaded, not uploaded. Let's see, देखते हैं भाई मज़ेदार चीज़ है कि नहीं। हाँ, this is toast video, this is toast description, मैंने ऐसे ही डाल दिया रैंडमली। नेक्स्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, Yes, file uploaded successfully, file हमारी सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है। सो इस तरह से हम लोग काम कर सकते हैं। देन अगर वो वाला होता तो हम यहाँ पे कर लें। अगर आप चाहते हो तो अगेन इन सबको क्लीन करना, तो हम इन सबको क्लीन कर सकते हैं by calling one function reset form. चलो भाई यहाँ पे हम कॉल कर देते हैं रीसेट फॉर्म, या हम एक काम करते हैं, रीसेट फॉर्म एक मेथड बना देते हैं, एक फंक्शन बनाते हैं reset form. So let uploading से पहले हैंडल फॉर्म है ना, जस्ट यहाँ पे हम लोग बना देते हैं फंक्शन रीसेट फॉर्म, और ये क्या करेगा, ये सेट मेटा को या सेट मेटा को जो ऑब्जेक्ट है टाइटल, सॉरी इसके अंदर जो टाइटल है वो ब्लैंक कर देगा, एंड जो डिस्क्रिप्शन है उसको ब्लैंक कर देगा। ये हो गया। एंड सेट सेलेक्टेड फाइल को भी नल कर देगा। अपलोडिंग को बाय डिफ़ॉल्ट जो है सेट अपलोडिंग को उसको कर देगा फॉल्स, एंड सेट मैसेज को कर देगा ब्लैंक। बस अब रीसेट फॉर्म कॉल कर लो, जैसे अपलोड हो जाए सब चीज़। अच्छा मैसेज को तो दिखाना ही है यार, मैसेज को तो दिखाना ही है, तो मैसेज को छोड़ दो, ठीक है, मैसेज को छोड़ सकते हो। तो हम जैसे ही अब सब चीज़ हो चुका है यहाँ पे रीसेट फॉर्म को कॉल कर सकते हैं हम लोग, देखते हैं, ट्राई करते हैं। This is testing, this is testing, testing video description and save. Yes, file upload हो चुका, but I think form reset नहीं हुआ। एक बार reset form, set meta data को उसने ट्रू किया होगा ऑब्जेक्ट, ठीक है, सेलेक्टेड फाइल को नल किया होगा, अपलोडिंग को फॉल्स किया होगा, ये तो बाय डिफॉल्ट फॉल्स ही था। टाइटल क्यों नहीं हुआ, ठीक है, तो आई थिंक सेट हो चुका है, बट आई थिंक हम लोगों ने वैल्यू को टेक्स्ट एरिया में यूज़ नहीं किया, तो हम कहेंगे वैल्यू जो है इसकी वो होगी हमारी meta dot title, and same follow up करेंगे हम इसके लिए भी, एरिया के लिए भी वैल्यू जो उसकी होगी वो होगी meta dot description. So in that case exactly ये चीज़ हो चुकी है। क्या हम वैल्यू फाइल में भी यूज़ कर सकते हैं? Let's see, value selected file, so refresh कर लो, let's let's check it out.
ओके सो तो आई थिंक ये गड़बड़ हो जाएगा। इनपुट के लिए भी छोड़ दो, फाइल के लिए बस छोड़ दो आप, ठीक है। फाइल के लिए रेफ लेना पड़ेगा, देन रेफ से क्लियर करना पड़ेगा। So is D S A important, this video is about D S A important, ठीक है। Now select the video and upload the file. Yes, title description blank हो चुका। फाइल को भी ब्लैंक कर सकते हैं, बट रेफरेंस वगैरह अलग से लेना पड़ेगा और फील्ड को डायरेक्टली हम लोग को करना पड़ेगा। ओके, हम लोग एक काम कर सकते हैं, जैसे इस पर क्लिक करें इसको हाइड कर दें। कैसे, let's do the same. On dismiss हम लोगों ने लगा रखा है मैसेज पे ही, देखो। यस, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम सेट मैसेज को बस ब्लैंक सेट कर देंगे, अपने आप से ये हाइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैसेज जब है तभी तो ये दिखा रहे थे अलर्ट, तो जैसे आपने वो कर दिया अपने आप से ये हाइड हो गया, मतलब ब्लैंक हो गया, अपने आप से हाइड हो गया। So this is a file या this is a application that we have created, जहाँ से हम फाइल को अपलोड कर सकते हैं। अगर आप उसको लाइट थीम में देखना चाह रहे हो तो आप अपने index dot H T M L file पे चले जाइए, index dot H T M L, sorry not C S S, और यहाँ पे आप लाइट थीम कर दीजिए। इसको आप डायनेमिकली भी चेंज कर सकते हो। यस, लाइट थीम में कुछ ऐसा बना है एंड डार्क थीम में कुछ ऐसा बना है, तो डार्क ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग स्ट्रीमिंग एपीआई बनाएंगे जहाँ से हम स्ट्रीम कर सकें अपने वीडियोस को, एंड फिर उसके प्रॉब्लम्स देखेंगे क्या एक्चुअली प्रॉब्लम है डायरेक्टली स्ट्रीम करने स्ट्रीम करने के, और क्या दिक्कत होगी और उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो स्ट्रीमिंग के अलग अलग टाइप हैं और उसको कैसे सिक्योर करना, सब चीज़ हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। साथ ही साथ में हमें यहाँ पे एक नैब बार बनाना होगा, उसको भी हम लोग बनाएंगे जिसकी हेल्प से हम लोग अपलोड पे जा सकें, वीडियोस पे जा सकें, ठीक है, अगले अलग काम कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपको वीडियो में मजा आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यार, इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए मैं लाता रहता हूँ। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। और हाँ यार, इस पूरे प्लेलिस्ट की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाके एक्सेस कर सकते हो, और Source Code की लिंक भी आपको मैं वहाँ पे प्रोवाइड कर दूँगा। ओके, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।